स्वागत है आप सभी लोगों का आज की कक्षा में। कल हम लोगों ने अपने भक्ति योग को पूर्ण कर लिया है और आज अगले सीरीज की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, जो आपके सिलेबस का भी हिस्सा है। थोड़ा बहुत पूछ लिया जाता है, हालाँकि बहुत प्रश्न नहीं देखे गए हैं, बट स्टिल एक तो सिलेबस के लिए भी और दूसरे चूँकि योग से संबंधित हैं आप, इसलिए भी ये जानना आपके लिए बड़ा ज़रूरी है, जिसका अध्ययन हम लोग आज करेंगे। आज हम लोग अध्ययन करने वाले हैं Mantra Yoga का। Mantra Yoga अपने आप में बड़ा इम्पोर्टेंट हिस्सा है और कोई भी योग की कक्षा, ये प्रश्न आया है वैसे नेट में कि योग की कक्षा सामान्यतया किससे शुरू करते हैं, ये प्रश्न पूछा गया था। तो आज हम लोग उसी के विषय में अपनी चर्चा जारी रखेंगे। मंत्र के कई सारे जो प्रकार हैं उन्हीं उन्हीं विषयों में हम लोग कुछ बात अपनी जारी रखेंगे। अब बात यह आती है, जो कि कक्षा शुरू करें, मैं चाहता हूँ कि थोड़ी, अ, थोड़ा पार्टिसिपेशन आपका भी हो। मैंने आप सभी को कुछ होमवर्क भी दिया था और मुझे पूर्ण अपेक्षा है कि आप लोगों ने वो होमवर्क किया होगा, है ना। अ, कोई बोलना चाहेगा दस मिनट किसी विषय पे, किसी भी एक विद्वान के ऊपर? बोलो भाई, ऐसे किताब देख के नहीं बोलना। प्रोफेसर लेक्चर, हाँ जी, राणा
जी, सर। जी, मैं स्वामी विवेकानंद जी से कुछ शब्द बोलना चाहूँगा।
बोलिए।
स्वामी विवेकानंद जी का जन्म अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में अ, कोलकाता में हुआ था। उनका पिता का नाम विश्वनाथ दत्त था और माता का नाम भुवनेश्वरी देवी था। वो बचपन से ही काफी प्रतिभाशाली और काफी तेज भी थे। उनके पिताजी कोलकाता हाई कोर्ट में अ, वकील थे और माताजी गृहस्थ कार्य करती थी। लेकिन बचपन में उनका दिमाग इतना ज्यादा तेज था कि वे उपनिषद, गीता, व्याकरण में काफी उनका पकड़ था और उनके माता जी भी उनको काफी घर पर स्टडी कराते थे उनको। और स्वामी जी का अ, उनका ईश्वर के प्रति आस्था भी काफी था। अ, उनके गुरुजी रामकृष्ण परमहंस हुए, जो कि उन्होंने अ, स्वामी जी को पहचाना था। उनका नाम, बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था, जो कि बाद में उनका नाम स्वामी विवेकानंद जी के नाम पे अ, रामकृष्ण परमहंस जी गुरु जी रखे थे। वो अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अ, शिकागो धर्म सम्मेलन अमेरिका में गए। वहाँ पे जाने के बाद अ, सभी अ, विश्व के सभी लोग वहाँ पे अपने अपने देश के बारे में, मतलब धर्म सम्मेलन जो था उसमें अपने अपने कंट्री के बारे में वो लोग बात रखते रख रहे थे। भारत का स्थान वहाँ पे उन लोगों को लगा कि इंडिया से कोई आया है नहीं, और आया भी तो भगवादारी क्या बताएगा, इनको कुछ नॉलेज वगैरह नहीं होगा। तो जब भारत का नंबर लास्ट में आया और बोर्ड पे जीरो लिख दिया गया तो स्वामी जी वहाँ पे गए और अपनी बात को रखना प्रारंभ किया। प्रारंभ करते समय उन्होंने कहा कि आ, मेरे प्रिय अमेरिकन भाई एवं बहनों, my dear brother and sister, उनको जबकि दो मिनट का समय दिया गया था, इस शब्द को बोलने के बाद पाँच मिनट तक कंटिन्यू तालियाँ बजती रही वहाँ पे, जो कि काफी प्रशंसनीय रहा। उसके बाद स्वामी जी ने कंटिन्यू घंटों तक भारत के सभ्यता, संस्कृति, धर्म, यहाँ के वेद, इतिहास के बारे में बहुत कुछ बताया। जो लोग फॉरेन कंट्री वाले, यूरोपीय कंट्री वाले लोग इतना नहीं जान रहे थे कि इंडिया यानी कि भारत को ऐसा भी कंट्री जहाँ पे इतना बहुत कुछ है। तो भारत की सभ्यता संस्कृति के बारे में काफी कुछ लोगों ने वहाँ उन्होंने रखा वहाँ पे। उसके बाद यहाँ का क्रेज तो काफी बढ़ा ही, साथ में वहाँ पे एक महिला थी जो स्वामी जी से बोली कि ऐसा है मतलब कि मैं आपसे विवाह करना चाहती हूँ। स्वामी जी बोले ऐसा क्यों? कि मैं इसलिए आपसे विवाह करना चाहती हूँ कि मुझे आप जैसा ही पुत्र की प्राप्ति हो, इसलिए मैं विवाह करना चाहती हूँ। तो स्वामी जी ने कहा कि ऐसी बात है। उन्होंने कहा, तो उन्होंने कहा कि ऐसा है कि आप आज से हमारी माता जी और मैं आपका पुत्र हूँ। तो वो महिला जो थी वो उनके चरणों पे गिर जाती है और वो उनके काफी अच्छे अनुयायी में से फिर आती है। फिर वहां के बाद सारा प्रक्रिया के बाद जब स्वामी जी श्रीलंका होते भारत आते हैं तो यहाँ पे बेलूर मठ में यहाँ पे रामकृष्ण मिशन का भी स्थापना उन्होंने किया और काफी आगे तक भारतीय सभ्यता, संस्कृति, वेदांत का, वेद का उन्होंने काफी प्रचार प्रसार भी किया। उनका योग के क्षेत्र में कर्म योग, ज्ञान योग, भक्ति योग और राजयोग है उनका सिद्धांत में। उन्होंने कहा भी कि उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक लक्ष्य की प्राप्ति ना हो। तुम्हारे पास पाने के लिए सारा संसार है लेकिन खोने के लिए कुछ भी नहीं, इसलिए कंटिन्यू अपना आप कर्म करते रहिए। आज उनके जन्म दिवस पे ही युवा दिवस मनाया जाता है और इस तरह से उनका जीवन काफी अच्छा रहा और 1902 ईस्वी में उनका देहावसान हुआ, जो हमारे लिए सभी युवा के लिए बहुत बड़ी प्रेरणादायक हैं और युगों युगांतर तक जब तक सृष्टि है तब तक उनका नाम स्मरण रहेगा। ओम सर।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अभूतपूर्व, शानदार, है ना? ठीक रहा कि नहीं? गर्दन हिलाओगे कि बोलोगे भी? और ये जो लोग सिर्फ नाम दर्शित कर रहे हैं, ये लोग कैमरा क्यों नहीं ऑन करते हैं? कैसी दिक्कत है आपके सामने बताइए। लोग बोलते हैं, कम से कम आपको चाहिए कि आप भी पार्टिसिपेट करें। देखो, मेरे को किसी एक बड़े विद्वान प्रोफेसर ने कहा था कि whatever you want to be just act like that. जो भी करना चाहते हो उसके जो भी बनना चाहते हो उसके जैसे व्यवहार में उसे व्यवहारित कर लो, व्यवहार में लेके आओ। आपको प्रोफेसर बनना है, आपका उद्देश्य क्या है, नेट क्यों देना चाहते हो? Because you want to become a professor. जितने लालची लोग हैं, ठीक है, कि करियर सेट हो जाए, वो जीवन में कभी नहीं बन पाएँगे, ठीक है। लेकिन जितने लोग लालच छोड़ के और फोकस्ड हैं कि चलो यार मेरे को क्षेत्र को कुछ देना है, मेरे को कुछ सीखना है इन चीजों से, उनके व्यवहार में योग दिखने लग जाएगा। और जब एक बार व्यवहारित हो जाता है तो फिर अमर राणा जैसे लोग जो है वो परिष्कृत प्रतिभा निकल के आती है। शब्दों में देखो, अभी पहली बार दूसरी बार बोल रहा है लड़का तो थोड़ी दिक्कत है शब्दों में, शब्दों के चयन में, मापदंड में। जैसे एक चीज बोली <clears throat> कि विवेकानंद जो थे वो पाँच मिनट तक तालियाँ बजी थी। एक्चुअली अट्ठारह सौ तिरानवे का जो समय था वो बड़ा क्रूशियल है। आप पूरा उसको जब देखेंगे तो बड़ा हमें ना बिल्कुल टू द पॉइंट वाला डेटा रखना चाहिए, तो थोड़ा बहुत होता चलता है, ठीक है, अ, कोई इशू नहीं है। लेकिन ट्राई करना that is important. अठारह सौ तिरानवे का वर्ष जब आप देखेंगे तो आप पाएँगे कि भारत में उन दिनों लॉर्ड रिपन का शासन चल रहा था, वही मुख्य हुआ करता था। और बड़ा पॉजिटिव व्यक्ति था लॉर्ड रिपन। उसके पहले लॉर्ड लिटन करके एक था, वो बड़ा निगेटिव आदमी था, बहुत ज्यादा निगेटिव। दोनों की दाढ़ियाँ बड़ी हुई थी, आपको कभी मौका मिले तो पढ़िएगा इन लोगों को। दोनों बड़ी बड़ी दाढ़ी रखे हुए थे। लेकिन लिटन जो था वो निहायत, उसकी पर्सनालिटी देखोगे और रिपन को देखोगे तो आपको लगेगा कि यार ये रिपन का काल बड़ा शानदार है। अठारह सौ तिरानवे वर्ष बड़ा अच्छा था भारत में। क्यों? क्योंकि <clears throat> ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस का आगमन होता है, भारतीय राजनीति में प्रवेश करते हैं। महात्मा गांधी जो थे वो इंग्लैंड छोड़ के वो अफ्रीका जा रहे हैं। भारत में चीजें बहुत परिवर्तित हो रही हैं। और उसी समय विश्व संसद में विवेकानंद का आगमन हुआ। विवेकानंद के लिए ऐसा नहीं था अमेरिका पहली बार गए, वो उसके पहले बहुत सारे देशों में गए हुए थे, जापान वगैरह भी घूम चुके थे वो, लेकिन अमेरिकी संसद में, अमेरिकी धर्म संसद में, और ऐसा नहीं कि उन्हीं के पे दो मिनट ताली बजी है, उनके उसके अलावा भी बहुत लोगों के ऊपर ताली बजी थी, लेकिन द वे ही डिलीवर्ड, वो हमें सीखना है। विवेकानंद से क्या सीखने की चीज है, वो है अपना कॉन्फिडेंस लेवल, कैसे वो चीजों को जस्टिफाई करते हैं। प्रस्थान त्रयी के सिद्धांत पे अद्वैत दर्शन को सिद्ध करने वाली क्षमता वो है विवेकानंद की, ठीक है। अद्वैत वेदांती बहुत शानदार तरीके से स्वयं को स्थापित कर पाते हैं, वो विवेकानंद की पर्सनालिटी। पूरा परिवार कष्ट में है, उसके बावजूद विवेकानंद विवेकानंद बनते हैं, वो विवेकानंद की पर्सनालिटी है। एक कहानी आप कभी सुनेंगे कि ये दो लोग ट्रेन में जा रहे थे, एक विवेकानंद स्वयं थे और एक ये महाराष्ट्र के जो करता धरता है थे उन दिनों में, बाल गंगाधर तिलक, दोनों लोग, और दोनों अलग अलग विचारणा के व्यक्ति, दोनों बिल्कुल एक एक तीर घाट एक मीर घाट, ऐसा था मामला। और उन दिनों बम्बई भी केंद्र हुआ करता था और बंगाल भी केंद्र हुआ करता था। तो बम्बई का आदमी बैठा था, बम्बई वाले ज्यादा बढ़िया मानते थे, बंगाल वाले ओवर कॉन्फिडेंट रहते थे। लेकिन <clears throat> धर्म और दर्शन पे जब बात हुई तो जिन बातों को उन्होंने उस ट्रेन की यात्रा में कंप्लीट किया था उसका बहुत बड़ा हिस्सा आपको विवेकानंद के लेक्चर में देखने को मिलेगा, जो अठारह सौ तिरानवे का लेक्चर है। और आप उनकी वाणी सुनेंगे ना तो आप आश्चर्य में आ जाएँगे। विवेकानंद की जो वाणी थी <coughs> बड़ी बड़ी प्रखर वाणी मानी जाती थी। ठीक है, कभी मौका मिलेगा तो आप स्वामी विवेकानंद की वाणी को यूट्यूब पे सुनिएगा, वो है उनका लेक्चर पूरा अच्छे से। तो कहने का मतलब ये है कि हमें जो चीजें सीखनी है, सिर्फ विवेकानंद को माई बेस्ट फ्रेंड के ऊपर निबंध याद करने के जैसे मत याद कर लो, ठीक है, कि बोला गया माई बेस्ट फ्रेंड के ऊपर निबंध याद कीजिए और आपने माई बेस्ट फ्रेंड को निबंध के तौर पे याद कर लिया। मैं आप सबको बोल रहा हूँ, राणा को तो याद हो गया, हमारा राणा तो चीजें याद कर लिया। <clears throat> एक बच्चे से बोला गया कि तीन निबंध दे दिए गए कि आप लोग ये याद करके आना, कल आपसे पूछूँगा। टीचर ने बोला माई बेस्ट फ्रेंड, काउ और फादर, ठीक है, इन पे ऐसे याद करके आना था। बच्चा गया, याद कर लिया उसने, काउ पे याद कर लिया सारा, और अगले दिन स्कूल में गया तो टीचर ने पूछ दिया माई बेस्ट फ्रेंड के ऊपर निबंध लिखो। तो अब इसने क्या किया कि लिखा Rohit is my best friend, Rohit मेरा बेस्ट फ्रेंड है, ही हैज फोर लेग्स। अब वो अपना <laughs> धीरे धीरे सारा जो याद किए हुए था, Rohit have a beautiful tail, है ना, रोहित के पास एक प्यारी सी पूंछ है, क्योंकि छोटे बच्चे तीसरी चौथी कक्षा के अंग्रेजी इतना समझते नहीं, जितना याद किया वो सारा सब कुछ गाय का रोहित के ऊपर चिपका के चला है। तो ऐसा भी ना हो कि विवेकानंद को अरविंदो से मैच करा दो, अरविंदो को किसी और से, ऐसे ऐसे दिक्कतें होती हैं। और ये दिक्कत अरविंद विवेकानंद में तो क्लियर है, नहीं होगा, लेकिन जब बीकेएस अयंगर में आएगा, जब बीकेएस अयंगर की तुलना आप शिवानंद सरस्वती से करेंगे तो ऐसा लगेगा क्योंकि दोनों समकालीन है, तो इसमें दिक्कतें होंगी। ठीक है, तो आप लोगों से अनुरोध है, बाकी लोगों से भी, कि ऐसे थोड़ा थोड़ी कोशिश कीजिए, थोड़ी मेहनत कीजिए और चीज़ें निकाल के लेके आइए, डेटाबेस बनाइए अपना। जब डेटाबेस बनाएँगे ना तो फिर गायत्री प्रजापति जी नींद आनी शुरू हो जाएगी थोड़ी देर में, समझी? हाथ यहाँ रखा, नींद आनी तय है। ठीक है, चलो। मेरी घड़ी मेरे को प्रतिदिन ये बात इंगित कराती है कि सोए कम हो, चार घंटे। अब मैं इसको क्या बताऊं कि हम लोग योग वाले आदमी हैं। अभी फिर मेरे को इसने इंगित कराया कि चार घंटे की नींद हुई है आपकी महोदय, कृपया कर सो जाइए। प्रतिदिन इसका कार्य है। तो आप भी अपने अंदर कुछ ऐसी कैपेसिटी लाओ, हाथ ऐसे रखोगे तो नींद आ जाएगी। अभी समझा रहा हूँ, स्वाति वहीं रखे हुए हाथ। चलिए बहरहाल ठीक है, कल किसकी बारी होगी? ईमानदारी से हाथ उठाओ, कल कौन बोलेगा? आज तो हमारे राणा जी ने बोल दिया, कल स्मिता जी बोलेंगी। चलिए स्मिता जी की बारी है, ठीक है।
Alright, back to the pavilion.
Sir एक Minute अ, मतलब।
Point. बड़े दिनों बाद दर्शन हुए स्मिता जी आपके, कहाँ थी?
सर मुझे पूछना था।
हाँ जी, कहिए, आप भी कहिए।
सर शायद टॉपिक से हटके है, लेकिन मेरे अभी मैं अ, शिव पुराण पढ़ रही हूँ तो उसमें था शिव जी अ, जब सती जी ने अपना शरीर का त्याग किया था तो उन्होंने अ, अपान वायु को, अपनी अपान वायु को प्राण वायु से मिला के नाभि चक्र में स्थित किया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद उन्होंने उदान वायु को हृदय चक्र में स्थित किया और फिर हृदय चक्र से उठाकर अपनी उदान वायु को अपने कंठ से ले जाकर अपने अ, दोनों बाहों के मध्य ले गई और वायु और अग्नि की धारणा करके उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया।
हम्म। हम्म, क्षमा कर। हम्म। हम्म। ये तो उड़ गया होगा ऊपर से आपके।
तो मेरा क्वेश्चन ये है सर, उदान वायु तो आपकी अ, जो है ऊपर की ओर, गले से कंठ से ऊपर की ओर बहती है।
हम्म।
उसमें ऐसा लिखा है कि उदान वायु को नाभि से उठाकर हृदय चक्र में स्थित किया, तो मैं यहाँ कंफ्यूज हूँ, तो मैं वो पूछना चाह रही हूँ आपसे।
क्या क्या उसमें लिखा है, क्या आपने बताया उदान का?
सर उन्होंने ये किया कि सती ने जब देखा कि भगवान शिव का अपमान हो रहा है तो उन्होंने अपना आसन बनाया, प्राणायाम किया, सिद्ध करके फिर उन्होंने अपनी अपनी प्राण वायु को अपान वायु से मिलाकर नाभि चक्र में स्थित किया।
हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने अपनी उदान वायु को नाभि चक्र से हटाकर हृदय क्षेत्र की ओर लेके गई।
हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने अपना ध्यान, अपनी धारणा जो कि वा, वायु और अग्नि के ऊपर करी, धारणा वायु और अग्नि के ऊपर करने के पश्चात उदान वायु को कंठकूप से लेकर अपने अ, दोनों भौहों के भ्रुकुटी के मध्य लेकर गई और अपने शरीर का त्याग कर दिया।
हम्म। हम्म।
तो मेरा क्वेश्चन ये है सर कि उदान वायु जो है वो नाभि से हृदय चक्र में कैसे आई, क्योंकि उदान वायु तो कंठ से ऊपर की ओर बहती है।
हम्म। उदान वायु का कार्य जानते हैं क्या है? <clears throat>
प्राणों को शरीर से निकालना।
उदान का कार्य है आकर्षण वाले में, अपकर्षण वाले व्यवस्था में दो चीजें चलती हैं, एक होता है अपकर्षण और एक होता है प्रकर्षण और एक होता है आकर्षण। ठीक है, तो जैसे पतंजल में ये है, जैसे समान जायतम प्रज्वलम की बात आती है, जब हम लोग प्राण के विषय में बात करते हैं तो समान के विषय में बात करते हैं तो प्राण जो है वो प्रकर्षण करता है। उदान की खासियत ये है, उदान वायु जो है वो बेसिकली उसका कार्य ये है कि वो अ, मतलब ये चौथे प्राण के तौर पर हम लोग इसका अध्ययन करते हैं और ये अ, कार्य करता है आकर्षण वाले पे। अन्न हो गए, जल या श्वास हो गया, या ये जो भी जो भी बाहर से हम लोग स्वीकार करते हैं वो उ- उदान की प्रक्रिया के तहत आती है। ठीक है, और <clears throat> जब मृत्यु का क्षण आता है तो वो इसके जस्ट विपरीत कार्य करती है। लेकिन अब शिव महापुराण का क्या रेफरेंस है ये मुझे एक बार देखना पड़ेगा पूरा, कि आगे से लेके पीछे तक की क्या कथा है। तो मुझे एक दिन का समय दीजिए, थोड़ा सा मैं भी अपनी पुस्तकें खोलूं, देखूँ कि इसमें क्या क्या वर्णन है, क्या कहना चाह रही हैं आप, और उसके बाद फिर मैं आपको इसके विषय में उत्तरित करूँगा। ठीक है, हालांकि उदान, हाँ स्मिता जी।
सर
सर मेरा तो सिर्फ ये सिंपल क्वेश्चन था, क्योंकि जो हमने जो प्राण पढ़े हैं, प्राण और उपप्राण, तो उसमें एक स्थिति दी है कि अपान वायु जो है नाभि से नीचे बहती है, उदान वायु जो कंठ से ऊपर बहती है।
हम्म।
तो इसमें जो स्थिति उन्होंने बताई तो मैं उसमें कंफ्यूज हूँ और कुछ नहीं सर।
हम्म। कोई नहीं, ठीक है, देखते हैं उस।
सर इसके बारे में मैं थोड़ा बात कर सकती हूँ?
हाँ जी, क्यों नहीं कर सकते, हम लोग यहाँ डिस्कशन ही तो करते हैं, सब योगा टीचर है और सब विद्वान ही है, है ना।
ओके। नहीं, अगर अ, यहाँ पे उदान वायु का ये आया है, उल्लेख आया है, अगर हम लोग त्रिशिखी ब्राह्मण मतलब उपनिषद के हिसाब से जाए ना, तो त्रिशिखी ब्राह्मण अ, उपनिषद हम लोग जब पढ़ते हैं ना, तो उदान वायु का कार्य क्या होता है, हाथ पैर और सभी जांघों के जोड़ में उदान वायु होता है, ऐसे त्रिखी- त्रिशिखी ब्राह्मण में लिखा है।
आइए आइए। हम्म। हम्म।
तो अगर हम लोग और भी उपनिषद पढ़ेंगे ना, तो कहीं भी वो ये आ जाएगा उल्लेख कि उ- उदान वायु जो है नाभि क्षेत्र में भी होता है। अब उपनिषद का क्या है कि हर एक ऋषि का अलग अलग ओपिनियन होता है सर।
हम्म हम्म
तो शिव पुराण जब लिखा गया तो उनके हिसाब से उदान वायु का कार्य नाभि क्षेत्र का एरिया होगा। मैं भी इसीलिए उन्होंने बोला कि उदान वायु का उठा लिया है करके, ऐसा हो सकता है क्योंकि हम लोगों ने पंचप्राण जब पढ़े ना, तो हर एक उपनिषद में अलग अलग उनके कार्य बताए गए हैं।
हम्म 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 मैं एग्री एक संभावनाएं हैं।
तो इस हाँ, तो मुझे ऐसा लगा कि इसी हिसाब से अगर शिवपुराण जिन्होंने भी लिखा है तो उनके हिसाब से नाभि क्षेत्र होगा उदान वायु का।
हम्म। चलिए, कल मैं आपको पहले एक बार शिव महापुराण के विषय में अध्ययन करूंगा तो फिर मैं आपको बताऊंगा उदान वायु के कॉन्टेक्स्ट में बेसिकली, ठीक है। <clears throat> बोलने को तो मैं भी बोल दूं बहुत सारी शिव उदान का कई सारा है व्याख्यान है, बट स्टिल थोड़ा सा इसमें और वो हो जाते हैं, टू द पॉइंट आ जाते हैं। बहरहाल बैक टू द पवेलियन, वापस आते हैं Mantra Yoga के तरफ। Mantra Yoga जो है वो अ, बड़ा महत्वपूर्ण हिस्सा है, मैं आपको कल बता ही रहा था। <clears throat> इसमें माहौल बनाना बड़ा जरूरी है क्योंकि तभी अच्छी चीजें निकल के आएंगी Mantra Yoga में। Mantra Yoga की खासियत जानो। Mantra Yoga ऐसा है कि अ, इस पे मंत्र के अधीन देवता होते हैं। हम मैं भी पढ़ रहा था, अम, कल ही पढ़ रहा था इवन, थोड़ा सा किसी किसी व्हाट्सएप के संदेश में आया था कि किलिनर नाम का एक आदमी था, किलनर या किचनर ऐसे कोई नाम था उसका, व्हाट्सएप में आया था हमारे यूनिवर्सिटी के ग्रुप में। वो म, उसको मंत्र या नाम या ऐसे डिवोशन के विषय में कुछ नहीं पता था, और उसके पिता ने उसको कभी भी सूरज की रोशनी में नहीं जाने दिया, हमेशा अंधकार में रखा। तो जो किचनर था उसको ये भी नहीं पता था कि ईश्वर से कैसे बात करते हैं या ईश्वर की आवश्यकता हो तो कैसे, तो उसे अंधेरे से या भूत से प्रेत से इन सबसे डर नहीं लगता था। जब उसे बंद रखा जाता था, बचपन से उसे बंद रखा गया, तो जब उसे बंद रखा जाता था तो वो अंधेरे में अपना ही नाम लेता था। किचनर जो था वो बोलता था किचनर किचनर किचनर, और जैसे किचनर किचनर बोलता था तो बोलते बोलते उसे नींद आ जाया करती थी, वो बड़े आराम से गहरी नींद में सो जाया करता था। <clears throat> बाद में पंद्रह वर्षों के जेल के बाद जब वो बाहर निकला, बंद से जब बाहर आया तो वो इस पे कार्य करना शुरू किया। बाद में बड़ा विद्वान भी हुआ, अमेरिका के एक अच्छे यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर भी लगा। तो उसने ये लिखा है कि जिसको दुनिया मेडिटेशन कहा करती थी और जैसे मंत्र जप कहा करती थी, पता नहीं उसे पूर्वी लोग मंत्र के नाम से जानते हैं, किसी स्पेशल धारणा के तहत जानते हैं, मेडिटेशन का एक हिस्सा जानते हैं। मैं उसे ये मानता हूँ कि यदि मैं किसी भी चीज़ पे अपना बहुत फोकस करता हूँ या किसी भी चीज़ पे मेरी अपनी धारणा बड़ी अच्छी बनती है तो वही मंत्र बन जाता है। ये किचनर आधुनिक समय का विद्वान हुआ है, यानी कि नब्बे के नब्बे पंचानवे के दशक, अस्सी के दशक के आसपास की बात है। तात्पर्य ये है कि हमारे शास्त्रों ने ये स्वीकार किया है कि आप राम नाम जपिए, आप राधा नाम जपिए, आप कृष्ण नाम जपिए, ये भी मंत्र की श्रेणी में आता था, ठीक है। लेकिन यदि आप बहुत प्रिसाइज होंगे, मंत्र को और अच्छे से समझेंगे तो आप देखेंगे कि मंत्रों की एक श्रृंखला है और मंत्र अलग अलग तरीके से पढ़े जाते हैं। अलग अलग चीजों को मंत्र कहा जा सकता है, जैसे बीज मंत्र हो गया, लौकिक मंत्र हो गया, दैवत मंत्र हो गया, अभी वो सब लिखेंगे हम लोग। मंत्र के अधीन ईश्वर होते हैं। अकेला ऐसा योग है जो आप बैठे बैठे समाधि को अपने वश में कर सकते हैं। आप अकेला ऐसा योग है। बाकी सारे योग में आपको रिक्वेस्ट फॉर्म में रहना पड़ेगा। रिक्वेस्ट फॉर्म का मतलब ये है कि आपको अनुरोध कर, जैसे भक्ति योग है, भक्ति में आपको समर्पण रखना है, ईश्वर चाहे तो आपको समाधि दे, ना चाहे तो उनकी मर्जी, ठीक है, ये हो गया। अष्टांगा में अगर आपसे अष्टांगा कहीं फॉलो नहीं हुआ, गलती से कुछ छूट गया तो भी आपकी समाधि रह जाएगी, उसमें चित्त को भी कंट्रोल करना है, माने एक प्रोसेस होते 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 आप बाजार में पहुँचेंगे। लेकिन अगर मान लो आपको आलू खरीदना है तो आपको किसी भी माध्यम से, अष्टांगा की साइकिल पे जाओगे तो भी बाजार जाना है, आपको ध्यान योग के भी माध्यम से जाओगे तो भी बाजार जाना है, भक्ति योग से जाओगे तो भी बाजार जाओगे, तभी आलू मिलेगा। लेकिन Mantra Yoga एकमात्र ऐसा योग है जिसमें बाजार आपके घर आ जाएगा, आपके सामने आ जाएगा, और एक नहीं जितनों को चाहोगे उतने प्रकार का आलू आ जाएगा, और आपकी लोकल मार्केट नहीं पूरे विश्व की बाजार आपके सामने आ सकती है। मंत्रों की इतनी शक्ति होती है। कहने का मतलब ये है कि मंत्र के अधीन दैवीय शक्तियाँ होती हैं, और इसे मंत्र का तो तप होता है, इसके लिए कहा गया है तपबल विप्र सदा बरियारा। तपबल विप्र का मतलब वो व्यक्ति जो मंत्र का जाप करता है वो हमेशा सबसे ताकतवर होता है। तपबल विप्र सदा बरियारा, विप्र वैसे ब्राह्मण को बोलते हैं, परंतु ब्राह्मण इन the sense कि वो व्यक्ति जो मंत्र का जाप करता है। मंत्र के अधीन सारी शक्तियाँ होती हैं, और शक्ति का मतलब देवियाँ, देवियाँ जो होती हैं, और सारी शक्तियों का जो कारक है वो देव है। तो यदि आप शक्ति को कंट्रोल कर लेते हैं तो फिर बाकी सारी चीजें आप किसी भी कंडीशन में कंट्रोल कर लेंगे। अब आधुनिक फॉर्मेट में मंत्र के कई प्रकार है। मंत्र जपना हो जाता है, अजपा जप होता है, मन में आप मंत्र जप रहे हो, मंत्र लेखन आजकल बड़ा चलता है कि मंत्र लेखन, उसमें ओम नमः शिवाय या गायत्री मंत्र आप लिख रहे हो, मंत्र लेखन चलता है। तो ये या मंत्र सुनने का होता है, आप लगातार एयरफोन लगा के सुन रहे हो मंत्र, वो भी एक, एक तरीके से मंत्र का प्रकार है। तो ये सारी चीजें कुल मिला के ईश्वर को। लेकिन जो बड़ा इसका इंटरेस्टिंग हिस्सा है, मैंने आपको कल बताया था कि अगर अष्टांगा हटा दिया जाए तो मैं किस चीज पे सबसे ज्यादा फोकस करूँगा, वो है मंत्र। मंत्र की खासियत ये है कि जब आप मंत्र करते हो तो मेडिटेशन वाला जो पार्ट है वो आपका ऑटोमेटिकली प्रवेश कर जाता है। ठीक है, यानी मंत्र जैसे ही आपने शुरू किया, मान लो आपने गायत्री मंत्र पढ़ना शुरू किया, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्, तो एक चीज में प्रवेश कर गई ज्ञान योग। ज्ञान योग इन द सेंस कि आपको पता है कि आप किसके किसके विषय में ये कल्पना बना रहे हो, माता गायत्री के विषय में पढ़ रहे हो, गायत्री कौन है, कहाँ से आई है, सारी चीजें आपके दिमाग में बैठ रही हैं, एक चीज। तो ज्ञान योग आपका ऑलरेडी इसमें सेटल डाउन हो गया। दूसरा चीज है अष्टांगा का भी पार्ट इसमें शुरू हो जाता है, क्योंकि मंत्र योगी जो होता है उसका मंत्र तभी सिद्ध होता है, ये उसके लिए अ, अ, मतलब बिल्कुल अ, अनिवार्य तथ्य मान के चलो आप, मंत्र सिद्ध तभी होता है जब गले के ऊपर के हिस्से से कोई भी नकारात्मक या निकृष्ट शब्दावली का प्रयोग ना हो, जैसे गाली, जैसे झूठ बोलना। तो अष्टांगा का भी बहुत बड़ा हिस्सा इससे सिद्ध होना शुरू हो जाता है। हठ योग का भी बहुत बड़ा हिस्सा है, क्योंकि मंत्र जपने के लिए ऐसा तो है नहीं कि लेट के मंत्र जप रहे हो, बेड पे गए सो गए और सो के मंत्र जप रहे हो, नहाते नहाते पानी डाल रहे हो, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, ये भी बड़े सारे लोगों को मैं जानता हूँ। ठीक है, हॉस्टल में हम लोग रहते थे तो मेरा एक मित्र था, वो चिल्ला चिल्ला के उसका सारा मंत्र उसी समय निकलता था। जब वो वॉशरूम में जाके पानी, जब ठंडा पानी उसके शरीर पे, हरिद्वार में पानी बड़ा ठंडा आता है और हमारी यूनिवर्सिटी वाले गर्म तो करते ही नहीं थे, और तीन बजे ही नहाना होता था हमें सभी लोगों को, क्योंकि तीन साढ़े तीन तक ही वॉशरूम यूज होता था, फिर चार बजते बजते यज्ञ शुरू हो जाता था। तो जैसे ही वो पानी उसके सर पे गिरता था तो शंकर भगवान उसके <laughs> तुरंत मेडिटेशन में आते थे और चिल्ला चिल्ला के बोलता था, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय। गंगा बड़ी गोदावरी तीर्थ प्रयाग प्रयाग सबसे बड़ी अयोध्या जहाँ राम लिया अवतार, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, ऐसे चिल्लाता था। तो <clears throat> उस समय तो नहीं समझ में आता था, लेकिन अब मुझे उसकी याद आती है जब मैं Mantra Yoga पढ़ता हूँ। यानी कहने का मतलब ये है कि मंत्र वैसे तो चलते फिरते कहीं भी ले लो आप, लेकिन एक प्रॉपर आसन पे ही बैठ के लिया जाना चाहिए मंत्र की। ये भी एक खासियत होती है, ये भी हम लोग अभी पढ़ेंगे लिखेंगे। तो तो कुल मिला जुला के मंत्र जो है वो अष्टांगा को, हठ योग को, भक्ति योग को, ज्ञान योग को, तमाम योग को अपने अंदर समेटे हुए हैं। और खासियत ये है कि इसके सोलह पार्ट हैं। गजब की बात यह है कि ये बाकी सब जो है, और सबसे ज्यादा पार्ट में बटा हुआ अकेला एकमात्र यही योग है। बाकी सब योग जो है वो कुछ कुछ हिस्सों में बटे पड़े हैं, है ना। सेवरल, जैसे कोई चार है, कोई पाँच है, कोई छह है, कोई आठ है, कोई दस है, लेकिन अकेला ये जो है जो सोलह हिस्सों में बटा पड़ा है, क्योंकि सोलह चीजें इसमें है। पाद सेवन स्मृति से लेके बहुत सारी चीजें इसमें होती हैं। ठीक है, तो इसके विषय में हम लोग आज अपना अध्ययन जारी रखेंगे। अ, मंत्र अ, कई प्रकार का होता है। मैं मंत्र के विषय में शुरू करूँ तो मैं चाहता हूँ कि गायत्री मंत्र और त्रयंबक मंत्र छोड़ दिया जाए, तो आप लोग सभी लोग योगाचार्य हैं, एक एक मंत्र मुझे सुनाओ।
दो मंत्र हटा दो, गायत्री मंत्र और त्र्यंबक मंत्र। <clears throat> चलो।
सर सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामय सर्वे भद्राणि पश्यन्ति मा कश्चित् दुःख भाग भवेत्।
सर मैं सुना
भाग भाग, चलिए एक हो गया।
सर ओम ओम पूर्णमदा पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवाय वशिष्ठते।
पूर्ण पूर्ण हाँ, पुनरादरवि परापद सुपूर्णा पुनरापद। <laughs>
इसके आगे नहीं आता सर।
ये बड़ा शानदार मंत्र है, ये ऐसा मंत्र है, मैं- मतलब वन ऑफ द फेवरेट मंत्र मेरा कह सकते हो।
सर
पूर्णमदः पूर्णमिदम, जो पूर्णता है उसी पूर्णता में से मैं कुछ निकाल लेता हूँ, उसके बावजूद जो पूर्ण है, पूर्णात पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ओम पूर्णादरवी परापता सुपूर्णा पुनरापता। चलिए ठीक है, बहरहाल नेक्स्ट, बड़ा अच्छा मंत्र।
ओम सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै।
हाँ विद्विषा है, मेरे को विद्वान बना दो, है ना। <laughs> ठीक है, बहुत बढ़िया, तीन हुआ।
मैं बोल वक्रतुंड महाकाय।
हाँ हाँ, बोलती रहिए, बोलती रहिए। सूर्य को प्रभा।
हेलो। समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
बहुत बढ़िया। महाराष्ट्र का आपने <laughs> एक चीज और मैं बताऊं, मंत्र बोलने के दौरान कभी भी बीच से यदि मंत्र खंडित हो तो वापस शुरू से शुरू करते हैं। जैसे वक्रतुंड महाकाया, सर मैं बीच में बोलूं, उसके बाद <laughs> फिर तो फिर सूर्य कोटि समप्रभा से नहीं शुरू होगा, वो वापस वक्रतुंड से शुरू होगा, क्योंकि यदि वो बीच से छूट गया तो अगेन उसका निगेटिव इम्पैक्ट है, नकारात्मक प्रभाव आता है। मंत्र।
Can I speak one more time?
Yes please go ahead.
Vakratunda महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
बहुत बढ़िया, चलिए ना।
अ, सर मैं भी बोलना चाहती हूँ।
हाँ हाँ, बोलिए बोलिए।
अ, योगेन चित्तस्य पदेन वाचं मलं शरीरस्य च वेगकेन योगा परोक्तम प्रवर मुनीनां पतंजलि प्रांजलिना तो रस- तस्मी।
हम्म हम्म हम्म, हम्म, <laughs> ठीक है, ठीक है, कोई कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
थोड़ी मिस्टेक हुई, सॉरी।
पतंजलि को म, प्रणाम करते हुए ये वो मंत्र है, अच्छा मंत्र है, योगा डे पे बड़ा यूज किया जाता है। हाँ और
सर ओम सम गद सम गच्छध्वं सम तदध्वं सम सब भूल गई।
ओम मनांसी जान।
सम वनांसि जानता देवा भागम यथा पूर्वे संजानाना उपासते।
हाँ हाँ, बहुत बढ़िया, चलो नेक्स्ट।
सर मैं बोलूं?
हाँ हाँ, पू- पूछना नहीं है, पार्टिसिपेट कीजिए। मैं पढ़ा के खत्म कर दूंगा दस मिनट में, मेरे को बाकी का पैंतालीस मिनट तो आप ही को यूज करना है ना, क्लास एक घंटे की चलनी है।
स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य
ये हो गया।
बारे में
असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय।
हम्म। मृत्योर्मा अमृतम गमय, अमृत की तरफ भी तो जाइए। ये पूरा मंत्र है। असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा अमृतम गमय। ओम शांति शांति शांति। हाँ, नेक्स्ट।
या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता।
एक बार।
नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
बस ठीक है, एक आदमी एक मंत्र। ये वैसे जो ये है ना कि या देवी सर्वभूतेषु, इतना लगा दो और इस, ये अकेले डेढ़ सौ मंत्र बना देगा। शांति रूपेण संस्था नमस्ते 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 नमो या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण
सर एक एक शब्द एक एक शब्द चेंज हो जाते हैं पूरे पूरे नए नए मंत्र बनते जाते हैं।
मंत्र बन जाता है। ठीक है, और और नेक्स्ट।
जी, सप्तशती।
सर राम रक्षा का बोल दूं मैं एक लास्ट वाला मंत्र?
आप बोलिए बोलिए।
रामो राजमणि सदा विजयते राम रमेशं भजे।
बहुत
रामेणावहिता निशाचरचमो रामाय तस्मै नमः।
बहुत बढ़िया। कोई ऐसा भी मंत्र बोलो जो मेरे को ना याद हो, कोई ऐसा।
सर सर कपूर गौरम भी है और वो एक वो भी है।
सर नवकार मंत्र बोल दूं?
हाँ बोल दीजिए बोल दीजिए बोल दीजिए, आज सब बोल दीजिए जो आए।
नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आर्याणं नमो वज्झायाणं नमो लोवे सव्वेसाणं।
हाँ। हम्म।
एक सौ पंच नमोकारो सौव पावपणासणो मंगलाणं च सव्वेसिं परमं वै मंगलम्।
कदम हवाई प्रथम मंगल वही है। जैन धर्म का बड़ा शानदार मंत्र है, इसको म- नमोकार मंत्र बोलते हैं, णमोकार मंत्र बोलते हैं। यानी जितने भी ऋषि हुए सबको प्रणाम, सबको नमस्कार, यही से शुरू होता है। नमो अरहंताणम। अरहंत उसे बोलते हैं जो बियॉन्ड होरिजन जा रहा। फिर कोई आए, कोई ऐसा तो नहीं है जो नेट वाला ना हो फिर आगे बोले मेरे को कि मैं जैनिज्म को बढ़ावा दे रहा हूँ। <laughs> चलिए बहरहाल बहुत बढ़िया, लेकिन मंत्र है ये।
सर एक ओंकार भी सुना सकते सर।
हम्म, प्लीज बोलिए।
नहीं सर मुझे पूरा याद नहीं है जबकि मैं पं...
हाँ आधा आधा बोलिए, मैं आगे का मैंने बता दूंगा फिर।
एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्गुण निर्वो निर्मय अकाल मूरत अजूनी सूरत ए
हम्म। हम्म। हम्म, एक
अजूनी सैभं गुर प्रसाद आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच।
आद सच अनाद सच।
सोचे सोच न सोचिए जो सोचे लखवार।
हाँ हाँ हाँ, पूरा पूरा याद है। देखिए तो सीमा जुनेजा जी आज आज वैसे लोग भी बोल रहे हैं जिन्होंने कभी श- <laughs> चेहरे को नहीं दिखाया है ना, मतलब सामने से। चलिए बहरहाल तो आते हैं
ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी
भद्रकाली दुर्गा क्षमा स्वाहा। हम्म, बोलिए बोलिए, बहुत बढ़िया बोल रही है, कोशिश कीजिए।
ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमस्तुते।
हम्म हम्म हम्म, हम्म, बहुत बढ़िया।
Thank you sir.
<clears throat> बहुत बढ़िया। ये भी अ, देवी भागवत जो है ना, वो अपने आप में मंत्रों की पूरी किताब है। ठीक है, उसमें उसमें अ, सबका सारा का सारा मंत्र जो है वो इन्हीं चीजों पे है, कैसे अ, माता जो शक्ति है उनके विषय में। बहरहाल आइए शुरू करते हैं हम लोग लिखना, मंत्रों की तरफ हम लोग अग्रसर होंगे। कुछ मिनटों के अंदर हमें Mantra Yoga पूरा समाप्त करना है, लिहाजा मंत्रों को आप लोगों ने सुना और मैं बहुत सारी चीजें आपको बताऊंगा अभी मंत्रों के विषय में। बेसिकली कुछ चीजें लिखना शुरू करते हैं। पहले लिखिए मंत्र। मंत्र की सार्वभौमिक परिभाषा जो है म, मन और त्र, म और त्र दो शब्दों से मिलकर बनता है, जिसका म का मतलब होता है मनानात त्रायत इति मंत्र, जो मन का त्राण कर दे वही मंत्र है। मनानात त्रायत इति मंत्र, जो मन का त्राण करे। अब जैसे मन का त्राण करने का मतलब समझते हो, सुनने में आनंद आ जाए, सुनने में आनंद आ जाए। जैसे अ, अभी आपको ओम भूर्भुवः स्वः सुनाऊंगा मैं तो आपको डेली डेली सुनते सुनते उसके विषय में उतना भाव नहीं आ गया, लेकिन उसके अलावा कुछ मंत्र हैं जिनके स्वरूप में आपको बड़ा आनंद आएगा। जैसे अ, एक है ओम गणानां त्वा गणपति गं हवामहे, प्रियाणां त्वा प्रियपति गं हवामहे, निधीनां त्वा निधिपति गं हवामहे, वसो मम आहम जानि गर्भधमा त्वम जासि गर्भधमः, ओम स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नस्तारक्षो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ये मंत्र हो सुनने में बड़ा शानदार लगेगा। ऐसे ही त्र्यंबक मंत्र हो गया, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। ये मंत्र हो गया। सामने भूत आया, आपने शंकर उनका हनुमान जी का मंत्र फूका और भूत भाग गया, तो आपको मंत्र से बड़ा प्रेम हो जाएगा, समझे? <laughs> तो कहने का मतलब ये है कि अ, सुनने के आधार पे मंत्र जो मन को कंट्रोल करने, मन को, मन का जो त्राण करने पे अ, सहायक सिद्ध हो, उसे हम क्या बोलते हैं, मंत्र बोलते हैं। ये लाइन आप लिख लीजिए। आगे लिखिए, मंत्र एक ऐसी ध्वनि होती है जो तरंगीय ऊर्जा को, तरंगीय ऊर्जा के सिद्धांत पे कार्य करती है। सामान्यतः इसे नाद से भी समझा जाता है, नाद से भी समझा जाता है। योग शास्त्रों ने नाद के कई सिद्धांतों का वर्णन किया है। योग सिद्धांतों ने नाद के कई सारे सिद्धांतों का वर्णन किया है। इन, इस अखिल ब्रह्मांड में एक नाद, जिसे अनहद नाद बोलते हैं, वो हमेशा व्याप्त रहती है।
अखिल ब्रह्मांड में एक नाद जो हमेशा व्याप्त है, जो सर्वत्र व्याप्त है, हर समय व्याप्त है, जिसे अनाद नाद बोलते हैं, जो ओंकार है। ओंकार, ओ उ म। अभी नासा ने भी सर्च करा था तो उन्होंने भी पाया कि ब्रह्मांड में एक शब्द हमेशा गूंज रहा है, जिसे ओम, ये शब्द गूंज रहा है हमेशा। थोड़े दिन पहले की, साल भर भी नहीं हुआ इस रिपोर्ट को प्रकाशित हुए हुए, नासा की वेबसाइट पर अभी भी होगा। आप नासा की वेबसाइट को ओपन करोगे ना तो आपको दिखेगा कि वो ओम शब्द गूंज रहा है। तो ये अनाहद नाद है। सारे उपनिषदों ने, आगे लिखिए, समस्त उपनिषदों ने, <clears throat> समस्त उपनिषदों में कह लो, समस्त उपनिषदों में एक ही चीज के ऊपर मतैक्यता है, वो ओंकार शब्द है। बाकी उपनिषदों को किसी अन्य चीज ने नहीं जोड़ा है। सारे उपनिषद अलग अलग सिद्धांत का वर्णन करते हैं, लेकिन ओंकार एकमात्र ऐसा शब्द है जिसपे सारे उपनिषद मतैक्य हैं, एक ही बात कहते हैं। आगे देखिए, <clears throat> मंत्र, मंत्र ऋषियों के द्वारा, ऋषियों के द्वारा स्वीकार किया हुआ, स्वीकृत मंत्र ऋषियों के द्वारा स्वीकृत शब्दों का विनिमय है जो अति विशिष्ट ध्वनि उत्पन्न करता है, अति विशिष्ट ध्वनि उत्पन्न करता है। मंत्रों का कई, कई प्रकार का वर्णन आता है। आगे लिखिए, मंत्रों का कई प्रकार का वर्णन आता है। ठीक है, मंत्रों के प्रकार को हम लोग आगे लिखेंगे। पहले लिखिए, मंत्र को, अ, अ, मंत्र के अध्ययन के लिए, मंत्र के अध्ययन के लिए पाँच मूल, पाँच मूल तत्वों का प्रमाणिक अध्ययन किया जाता है। यानी Mantra Yoga तब शुरू होता है जब पहले उन पाँच चीजों को हम लोग जस्टिफाई कर लेते हैं, किससे संबंधित है, कौन है, है ना। आगे देखिए, सबसे पहला है ऋषि। ऋषि, पाँच चीजें हैं इसमें, कोई भी मंत्र पाँच ग्राउंड पे जस्टिफाई होता है। ऋषि, उस मंत्र का ऋषि कौन है, जैसे, अ, गायत्री मंत्र का ऋषि कौन है, बोलो। नहीं पता है? ये भगवान, ये प्रश्न नेट में आया है। गायत्री मंत्र का ऋषि कौन है, किसने, किसने ऋषि in the sense who was the propounder of that mantra, किसके जहन में वो बात आई थी?
अ, सर स्वामी राम राम शर्मा आचार्य।
नहीं नहीं नहीं, वो तो
देवी के लिए है इतना पता है सर।
है।
देवी सविता माँ के लिए है इतना पता है, लेकिन किसने ये किया है पता नहीं।
अरे ये कहानी आज जाके पढ़, विश्वामित्र, एग्जैक्टली, ये कहानी पढ़।
सर विश्वामित्र। सर कंफ्यूजिंग था, कंफ्यूजन हो गई।
हाँ, जो तो है उनके द्वारा ये ऋषि विश्वामित्र के द्वारा ये प्रणीत मंत्र है। हर ऋषियों ने एक एक मंत्र प्रणीत किया है, ठीक है, और उसी उसी मंत्र के हिसाब से और उसको शक्तियाँ प्रदान की हैं, अपनी पूरी ऊर्जा उसी में दे के गए हैं। अगर आप विश्वामित्र की शक्ति को प्राप्त करना चाहते हैं तो विश्वामित्र की शक्ति आपको इसी मंत्र से ही प्राप्त हो जाएगी। विश्वामित्र की समस्त शक्तियाँ आपके अंदर आ सकती हैं, ठीक है। अच्छा ये बताओ, त्र्यंबक मंत्र का प्रणीता कौन है? अभी कल ही कहानी सुनाया था मैंने आपको।
सर मार्कंडे।
मार्कंडे। जब अ, यमराज जब आए तो यमराज से पहले वो यही मंत्र जप रहे थे कि यमराज की हिम्मत नहीं है, है ना। तो इसलिए काल अ, विरोधक मंत्र माना जाता है। यदि काल को समाप्त करना है, कोई मरने वाला हो ना, किसी के ऊपर अ, कोई ऐसा काल योग आता है तो उसमें त्र्यंबक मंत्र ही कराते हैं। ये त्र्यंबक मंत्र जपता है। ऐसे सारे मंत्रों का प्रणीत होता है। तो ऋषि is the first thing इसको। दूसरा है छंद। किस छंद में मंत्र पढ़ा जा रहा है? किस छंद में मंत्र पढ़ा जा रहा है? छंद। अब बताइए, छंद के विषय में कोई जानता है? छंद को कुछ
सर हर मंत्र को पढ़ने में एक विराम, पूर्ण विराम और एक लय होती है उसको।
हम्म, कोई भी लिखिए छंद के विषय में, ब्रैकेट में लिखिए थोड़ा सा। संस्कृत व्याकरण का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है जो लय के विषय में बताता है, लय के विषय में बताता है। छंद मूलतः, छंद मूलतः पाँच आधारों पे सेट होता है। ये सब बात याद कर लेना। गायत्री मंत्र को अलग अलग जपते हो ना, अलग अलग राग में, कोई <laughs> कोई गा रहा है ओम भूर्भुवः स्वः, कोई ऐसे गा रहा है, कोई गा रहा है ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम, कोई ऐसे गा रहा है, है ना। अलग अलग राग में नहीं गाते, तो वो उसका सबका छंद होता है। देखिए छंद के पाँच मूल अंग है। पहला है गति यति तुक मात्रा गण। गति यति तुक मात्रा गण। ये सब आठवीं कक्षा का व्याकरण पढ़ा रहा हूँ मैं आपको, बताऊँ। हिंदी पे थोड़ा सा फोकस करते तो काम हो जाता है ना। गति, गति यति तुक मात्रा और गण। ठीक है, गण के विषय में जानते हो?
अभी मैं आपको कहा नहीं, गण जो होता है वो बेसिकली एक कंडीशन होती है, किस कंडीशन में आप उस प्रार्थना को कर रहे हो।
जो शिव जी के गण थे सर, जो शिव जी के गण थे।
जैसे नहाना जो है, जब आप नहा रहे हो तो नहाना किस गण के तहत है? यगण है वो। नहाने के समय अगर कोई मंत्र पढ़ा जा रहा है तो वो यगणनीय मंत्र के तहत आता है। ये डीप बातें, चलिए इतना हमें डीप नहीं जाना है और हमारे काम का भी नहीं। आगे लिखिए, छंद मूलतः, छंद मूलतः <clears throat> तीन या चार प्रकार, तीन प्रकार को लिख लीजिए आप, तीन प्रकारों के तहत पढ़ा जाता है, तीन प्रकार में पढ़ा जाता है, ठीक है। जैसे दोहा, सोरठा, चौपाई, दोहा, सोरठा, चौपाई, सवैया, कवित्त इत्यादि। वैसे होते कई प्रकार के हैं, सुमेरु, हरिगीतिका, गीतिका, अलग अलग कई प्रकार का है, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट है बस जिसको मैं बता रहा हूँ। आगे देखिए, प्रत्येक छंद मात्रिक और वार्णिक दो हिस्सों में बंटता है, यानी मात्राओं के आधार पे और वर्ण के आधार पे। अब जैसे चौपाई होता है ना, चौपाई एक कोई पढ़ के बताओ, कोई चौपाई याद है आपको? ये भी मंत्र के तहत आती, छंदों के तहत आता है। कोई एक
सर वो रामायण की चौपाई है।
कोई भी पढ़ो, रामायण पढ़ो, गीता पढ़ो, कहीं गीता में तो चौपाई है ही नहीं <laughs> रामायण ही पढ़ो। अरे चौपाई पढ़ो भाई, दोहा पढ़ो, चलो दोहा पढ़ो।
राम सिया राम सिया राम।
ये दोहा नहीं है। <laughs>
नहीं सर, चौपाई वो मैं आपने जब बोला पढ़ो तो मैं वो दिमाग में गया था।
सर श्री गुरु चरण
हाँ हाँ हाँ, ये कौन बोला श्री गुरु चरण सरोज?
सरोज रज निज मन मुकुर बरनउँ रघुबर बिमल जसु जो दायक फल चार।
कवन काज कठिन जग माही, जो नहीं होय तात तुम पाही।
बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार।
हाँ, तो जब आप ये लिखोगे ना तो आप देखोगे कि इसके पहले वाली जो पहली वाली जो लाइन आएगी, जितना भी विषम चल रहा है उसमें पंद्रह पंद्रह मात्राएं हैं, पंद्रह उसमें मात्राएं यूज की गई हैं, और दूसरे वाले में ग्यारह ग्यारह। तो जहां भी पंद्रह पंद्रह अक्षर यूज किए जाते हैं वहां दोहा लग जाता है, चौपाई लग जाती है। और जहां अब, मतलब दोहे की खासियत ये है, अब जैसे अगर आप कबीर का दोहा पढ़ोगे उसमें भी ऐसे ही मात्राएं दिखेंगी। चौपाई जो आता है इसी में आगे चौपाई शुरू हो जाती है, श्री गुरु चरण सरोज के बाद जब आप आगे हनुमान चालीसा आगे करते हो, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर, रामदूत अतुलित बलधामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा, ये सब चौपाई के तहत आता है। ठीक है, तो ये ये खासियत है बेसिकली, ये मैं आपको छंद बता रहा था। ऐसे ही मंत्रों का भी है, मंत्र जो है वो कई सारे छंदों में इसका अध्ययन किया जाता है। तो जो हम लोग जो योग में पढ़ते हैं वो धैवत छंद में चलते हैं, धैवत स्वर में। देखिए धैवत और लौकिक दो स्वरों में, दो स्वरों के छंदों का प्रयोग करते हैं हम लोग, धैवत और लौकिक।
दो स्वरों का हम लोग प्रयोग करते हैं। ठीक है, ये छंद जो है ना वो आपके मंत्रों के जपने की रफ्तार को बेसिकली बताता है, कैसे आप जप रहे हो, किसी मंत्र को किस भाव से बोल रहे हो। ठीक है, अब जैसे त्रयंबक मंत्र है, त्रयंबक मंत्र के लिए स्पाइन इरेक्ट होनी ही चाहिए, बिल्कुल कमर सीधी होनी चाहिए, दोनों हाथ गोद में हो, प्रणाम की मुद्रा, और फिर आपको आँखें बंद करके ही बोलना, ऐसे चलते चलते नहीं बोल दिया। ठीक है, और म, गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र जब तक आपने उसकी दीक्षा नहीं ली है तब तक नहीं बोलना चाहिए, ये भी सिद्धांत है। और महिलाओं को किसी कंडीशन में नहीं, मतलब किस, अ, सेवरल कंडीशंस होती हैं जिसमें गायत्री मंत्र मना किया जाता है। वेद का कोई भी मंत्र वो विदाउट प्यूरिफिकेशन नहीं बोला जाना चाहिए, कोई भी मंत्र, क्योंकि गायत्री बड़ा इजी मंत्र है इसलिए आप लोग जान जाते हैं। ठीक है, लेकिन, अ, अ, किसी भी कंडीशन में नहीं बोल देना चाहिए और अननेसेसरी यूज नहीं करना चाहिए मंत्र का। ये मंत्र की खासियत ये भी है। आगे लिखिए देवता, तीसरा है इंपॉर्टेंट है देवता मंत्र का।
सर तो जब सुबह सुबह जब क्लास शुरू करते तो उस समय मेरी तो पूरी लेडीज की क्लास है तो गायत्री मंत्र नहीं बोलना चाहिए।
क्यों नहीं बोलना चाहिए? जब आप, आप बोल रही हैं बतौर टीचर, तो आप एक्चुअली नहीं बोल रही हैं, आप अपने टीचर से सुनिए इसलिए बोल रही हैं। तो वो भी आपसे, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैंने आपको पढ़ाया एग्जांपल के तौर पर, तो अगर आपने मेरा अध्ययन आपने, आपने मंत्र बोला तो उसका कर्ता धर्ता मैं हो गया, यानी कि उसका पाप और पुण्य दोनों मेरे को मिले, मिलना है। अब मैं भी, मैं भी मेरे, मैं अपने गुरु से सीखा हूँ तो वो, वो जाने, और वो अपने गुरु से सीखे वो जाने, तो इसलिए योगा टीचर सेफ रहता है। ठीक है, <laughs> इसलिए बोल सकते हैं।
तो सर सर शाम में नहीं बोलते ना गायत्री मंत्र ऐसा कहा जाता है।
काम में नहीं किसी अ, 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 ऐसा है ना कि जब तक आप उससे दीक्षित नहीं है, अगर आपने दीक्षा नहीं ली है किसी गुरु से गायत्री मंत्र की, तब तक आपको मंत्र नहीं बोलना चाहिए। योग कराने के लिए आपका कोई और जाने, जो आपके टीचर है वो जाने, लेकिन बाकी अ, किसी कंडीशन में नहीं बोलना चाहिए। इसीलिए बहुत सारे ऋषि लोग, अ, ये जो मुनि है, क्योंकि वैदिक मंत्र बेसिकली वेद का मंत्र जो होता है वो गलत नहीं होना चाहिए, किसी भी उसके शब्द में उसके अलंकार में गलती नहीं होनी चाहिए, ये माना जाता था, बड़ा प्योर माना जाता था, इसलिए उसको मना करते थे कि वेद, इसीलिए स्त्रियों को वेद पढ़ने की वही नहीं दी, या पुरुषों को भी नहीं दिया, बहुत लोगों को नहीं दिया। वही जो वेद में पारंगत हो जाए वो पढ़ सकता था। बाद में घोषा, अपाला, लोपामुद्रा जैसी महिलाएं आईं और वो उन्हें पूरा वेद कंठस्थ हो गया, पूरा वेद उनको याद था। लेकिन तब जब वो एक्सपर्ट बन गई तभी उन्होंने ये रिवील करा। अनटिल अनलेस अगर आपको आप एक्सपर्ट नहीं है तो आप you are not allowed to take any. और वेद के कई सारे मंत्र होते हैं, किसी को कोई और वेद का मंत्र याद है? वेद का कोई मंत्र याद है किसी को? बोलो जल्दी बोलो फटाफट। गायत्री मंत्र तो वेद का एक मंत्र हो गया, ठीक है। उसके अलावा चलो ये आपको होमवर्क है, अभी जाओगे वेद के कम <laughs> योगा टीचर हो ना, तो वेद के कम से कम दो चार पाँच मंत्र आपको याद करना है कि कौन कौन सा मंत्र होता है, कैसे कैसे मंत्रों का अध्ययन किया जाता है, और कौन कौन सा मंत्र, ऋग वैदिक मंत्र कौन सा है, उत्तर वैदिक मंत्र,
ओम सर ओम सहना भवतु भी वेदों से ही है।
ये सब जो भी वेद का मंत्र है उसको शॉर्टलिस्ट कीजिएगा और एक एक मंत्र आप लिख के लाइएगा, ठीक है।
सर पूर्णमदा भी वेदों से लिया हुआ है, सर्वे भवन्तु भी।
चलिए आप हम्म, ये सब वैदिक मंत्र।
सर अतिथि अतिथि देवो भव भी शायद उपनिषद से लिया हुआ है।
आगे उपनिषद से है, अ, ये भी है, लेकिन ये मंत्र नहीं है ना, वो तो सिर्फ एक बात कही गई है संस्कृत में।
हाँ।
अच्छा।
आगे लिखिए देवता, देवता लिखिए, देवता लिखिए। प्रत्येक मंत्र का एक देवता होता है, प्रत्येक मंत्र का एक देवता होता है। मंत्र उसी को डिवोटेड होता है और उसी की साधना में क्या होता है। वेदों में सबसे ज्यादा मंत्र किस देवता के लिए था? ये ये प्रश्न आने की संभावना बनी रहती है हमेशा। किस देवता को मंत्र सबसे?
सर इंद्र के लिए।
इंद्र।
अग्नि देवता।
इंद्र के लिए अग्नि देवता, इंद्र के लिए ढाई सौ और अग्नि के लिए दो सौ। ऋग्वेद में ढाई सौ मंत्र इंद्र के लिए है और अग्नि के लिए दो सौ मंत्र। उसके बाद है बीज। मंत्र का अगला हिस्सा है चौथा जो है वो है बीज। किस बीज के साथ वो प्रयुक्त हो रहा है? बीज जो है वो बेसिकली चक्रों पे आधारित होता है। बीज मंत्रों के भी कई सारे वो है आधार है। ठीक है, यंग रंग लंग छंग तंग सारे जितने भी चक्र है ना उन सबका एक मंत्र होता है, बीज मंत्र होता है। उसी के आधार पे उसी चक्र के लिए मंत्र पढ़ा जाता है। अब कौन बताएगा गायत्री मंत्र किस चक्र के लिए है? <laughs> बोलो।
स्वाधिष्ठान।
गायत्री मंत्र सारे चक्रों के लिए,
सर सारे चक्रों के लिए है ये तो।
सारे चक्रों के लिए, इसीलिए उसे योग में सबसे ज्यादा हाँ, सबसे ज्यादा स्वीकार किया जाता है सिर्फ इसी कारण से गायत्री मंत्र को, क्योंकि वो सारे चक्रों पे है।
किसी भी।
और अ, ये त्र्यंबक मंत्र ये बियॉन्ड चक्र है, ये चक्रों के पार चला जाता है, ये काल चक्र पे चला जाता है। ठीक है, शारीरिक चक्रों का त्याग करके काल चक्र पे जाने वाला अकेला मंत्र है त्र्यंबक मंत्र, और बाकी सारे मंत्र स्टक कर जाते हैं आपके चक्रों के ऊपर। काल चक्र को जो प्रभावित कर दे वो है त्र्यंबक मंत्र।
सर सर आजकल इंस्टा पे बहुत चल रहा है कि यम लम रम ये रटते रहे तो आपके शरीर में अ, अ, क्या बोलते बीमारियां नहीं आएंगी। तो सर ये क्या इसी को एनर्जाइज करने के लिए चक्रों को?
मैं देखिए इंस्टाग्राम वाले लोगों से, ठीक है, म- मेरी भी टीम है और मेरे फोटोज वगैरह डालती रहती है। मेरे को कोई भरोसा नहीं है ऐसे लोगों में, क्योंकि ये, ये ऐसी कम्युनिटी है जो अ, भरोसे के काबिल नहीं है ना। बड़ा स- लंबा समय पी जाते हैं सब इंस्टाग्राम वगैरह पे। मैं फोकस नहीं करता, ना ही मैं उन लोगों से बहुत अ, इत्तेफाक रखता हूँ कि वो क्या कह रहे हैं, लेकिन ये सरासर गलत है, बहुत बुरी तरीके से गलत है कि आप बीमार नहीं होंगे। मुझे तो लग रहा है डबल बीमार होने की संभावना है। देखिए एक ना एक हम्म, विचार
सर इस पर मेरा इस पर मेरा एक फीडबैक और डिस्कशन भी है, वो लास्ट में करेंगे सर।
ठीक क्लास में कर लेंगे। हाँ आगे आगे तत्व अगला है। हर मंत्र का एक तत्व होता है। प्रत्येक मंत्र जो है वो किसी पर्टिकुलर तत्व को फॉलो करता है। ठीक है, अग्नि तत्व से। अब बताइए गायत्री मंत्र किस तत्व से संबंधित है?
सर पंच तत्व से ना, भूर्भुव स्व।
सारे तत्वों से, इसीलिए योग में स्वीकार किया जाता है। हम लोग अब आपको उत्तर इस बात का मिला ना कि जनरली योगा टीचर्स गायत्री मंत्र से योग शुरू क्यों करते हैं, है ना, क्योंकि ये ये सम्यक मंत्र है। इसके अंदर इसकी खासियत ये है, एक तो ये वैदिक मंत्र है नंबर एक चीज, दूसरी चीज ऐसा है कि ये धैवत स्वर में भी पढ़ा जा सकता है, लौकिक में भी पढ़ा जा सकता है। तीसरी चीज ये कि ये सारे तत्वों को फॉलो करता है। उसके बाद ये वैसे तो सब सावृत को ये मतलब सवृत नाम से एक देवता है जिनको, लेकिन सावित्री भी पढ़ा जाता है, तो सामान्यतः वो देवता और शक्ति दोनों को इंगित करता है। ये जो मंत्र है ये <coughs> माफ कीजिए इतना काढ़ा पी रहा हूँ फिर भी। हाँ तो क्या कह रहा था मैं, हाँ सा, मतलब ये पुरुष और शक्ति दोनों को ही प्रमाणित करता है, पुरुष और प्रकृति दोनों को प्रमाणित करता है, यानी पूर्णता का मंत्र है गायत्री। इसलिए योगा टीचर्स को ये जनरली बताया जाता है कि आप गायत्री मंत्र से ही कक्षा शुरू करें। अन्य मंत्रों से शुरू करना हो तो भाषण शुरू किया जा सकता है। अगर आपको कोई संभाषण देना है तो कई सारे मंत्रों को पढ़ो और मंत्र पढ़ने के बाद भाषण शुरू करो, लेकिन अगर आपको कक्षा लेनी है गो फॉर गायत्री मंत्र। ठीक है, आगे लिखिए, Mantra Yoga के सोलह हिस्से हैं, Mantra Yoga के सोलह लिम्स हैं, there are sixteen major parts. One two three four करके लिखते जाओ पहले। भक्ति शुद्धि आसन पांचांग सेवन, भक्ति शुद्धि आसन पांचांग सेवन, आचार आचरण या आचार्य धारणा, आचार्य धारणा, दिव्य देश सेवन, प्राण क्रिया। प्राण क्रिया जानते हो किसे कहते हैं? ओम नसोर में प्राण वस्तु, ओम अक्षरोर में चक्षुरस्तु, ओम कर्णयोर में सूत्रमस्तु, ओम बाहो में बलमस्तु, ओम ऊर्वोर में ओजो अस्तु, ओम अरिष्टानि मेंगानि तनुस्तन्वा में सहसंतु। ये होती है प्राण क्रिया। यानी कि आप अपने अ, समस्त प्राणों को, अपने एक तो प्राणिक प्रक्रिया को भी टच कर रहे हो। एक और प्राण क्रिया आती है जिसमें प्राण प्राण अपान और वायु जितने भी पांचों पंच प्राण होता है इसको आप जागृत करते हो। तो दो प्रकार से डिसाइडेड है, याद रखिएगा, बहुत इसमें कंफ्यूजन होता है जनरली। आपने कभी ये मंत्र सुना है? उसमें क्या होता है, जब भी पूजा करने जाते हैं ना, तो पूजा करने के लिए कटोरे में पानी लेते हैं और उसको बाएं से दाएं टच करते हैं ताकि हमारे शरीर में प्राण का प्रवाह हो। तो एक हो गया, जैसे ही डालिए नाक में कुछ हुआ दाहिने से बाएं होता है, तो उसमें बोलते हैं ओम नसोर में प्राण वस्तु, नाक में प्राण है, अक्षरोर में चक्षुरस्तु, कर्णयोर में सूत्रमस्तु, बाहों में बलमस्तु, और में ओजोस्तु, यानी जांघों में पावर, ऐसे अलग अलग सारे जगहों का होता है। एक तो ये, और एक होता है प्राण क्रिया होती है, वो डिफरेंट चीज है। ठीक है, आगे लिखते हैं, प्राण क्रिया हो गया, उसके बाद फिर मुद्रा। मुद्रा ये सब तो पढ़ाते हैं जब आपको हिमालय वगैरह पे भेजना होता है ना किसी गुरु को, किसी अच्छे गुरु के जब आप शिष्य बनोगे तो जब आप बोलोगे कि मेरे को जाना है हिमालय पे, तो सभी सब पढ़ा के भेजेंगे कि बेटा जाना तो ये मुद्रा लगाना। अब आपने एक बड़ा देखा होगा, ये एक मुद्रा योनि मुद्रा होती है जिसको लगा के बोलते हैं कि मैं देख रहा था एक दिन कहाँ, तो किसी ने मेरे को भेजा व्हाट्सएप पे ही कि जितने भी फेमस ये एप्पल वाला जो ये है वो मार्क जुकरबर्ग और बाकी जितने भी फेसबुक वगैरह सारे ही जितने भी फाउंडर लोग हैं, ये अक्सर किसी मीटिंग में बैठे रहते हैं तो ये योनि मुद्रा लगा के बैठे रहते हैं, इसी मुद्रा में बैठे रहते हैं। किसी ने व्हाट्सएप पे भेजा था, तो मैंने कहा ठीक बात है, ये चीज़, ये सारी मुद्राएँ तब जब आप साधना में जाते हो ना, तो साधना के समय प्राण प्रवाह को रोकने के लिए यूज करते हैं बेसिकली, वो तब का है। तो ये मुद्रा हो गई। फिर आता है तर्पण। तर्पण, तर्पण का मतलब ये नहीं जो मरने के बाद तारने के लिए तर्पण होता है, ये अलग तर्पण होता है। आगे लिखिए हवन, हवन, बलि। बलि का मतलब वो मुर्गा काटना और कोई चीज काटना वाला मत समझ लेना, ठीक है। बलि, यज्ञ, जप, ध्यान, समाधि। जप फिर ध्यान, जप करते करते ध्यान लगेगा, ध्यान के बाद समाधि हो जाएगी। सिक्सटीन पार्ट्स हैं। जप आता है समाधि से जस्ट दो लाइन पहले, और आप क्या करते हो, कक्षा की शुरुआत ही जप से शुरू कर देते हो, मंत्र से। मंत्र जप कब बनता है? मंत्र और जप में क्या डिफरेंस है बेसिक, कोई बता सकेगा? बहुत सिंपल चीज है, बहुत सिंपल, सोच के बताओ।
जब उसको बार बार रिपीट करा जाए।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली मंत्र जो है वो एक है, वन यूनिट, फंडामेंटल यूनिट है, सिंगल चीज है। लेकिन जब वो मल्टीपल टाइम वो रिपीट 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 हो रही है तो वो जप बन जाता है। सामान्यतः 108 माना जाता है कि 108 बार में आप उसे कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन उसे शॉर्ट फॉर्म में चौवन बार भी आप पढ़ सकते हैं, there is no issues, ठीक है। तो वो भी एक चलता है। कई बार ऐसा होता है कि पाँच बार भी, लेकिन हमेशा अ, अ, अगर एक सौ आठ कर रहे हैं तभी सब में जाइए, नहीं तो हर बार असम में रहते हैं। असम यानी तीन हो गया, पाँच हो गया, नौ हो गया, ग्यारह हो गया, ऐसे मंत्र पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये सोलह पार्ट हो गया। भक्ति बाखूबी आप जानते हैं, भक्ति का मतलब सबसे पहले डिवोशनल होना बहुत जरूरी है, अ, श्रद्धा होना बहुत जरूरी है। भक्ति का इनिशियल पार्ट है, इंटीग्रल पार्ट है, वो है श्रद्धा। विदाउट श्रद्धा, यदि आप किसी मंत्र में श्रद्धा, आपका विश्वास नहीं है, तो वो मंत्र, वो जप, वो साधना, वो सारी चीजें बेकार है। तो you have to be very purified, है ना, प्यूरिफाइड सोल, आपकी जो, जो आत्मिक प्रवृत्ति है वो बहुत प्यूरिफाइड, प्यूरिफिकेशन से होके गुजर रही हो, बहुत आप भाव विभोर हो जाते हो मंत्र सुनने के बाद। बहुत सारे ऐसे मंत्र हैं, अ, जब भी मेरे को आवश्यकता पड़ती है, जैसे मेरे इन इन जनरल मेरे फोन में ऐसे ही गाने हैं कि जो अलग अलग तरीके के मंत्र हो। आप अ, रावण कृत मंत्र जब आप सुनेंगे ना तो आपके रोम रोम में पुलकन हो जाएगी। रावण बड़े खतरनाक मंत्र लिखता था, ठीक है। रावण का मंत्र, एक मंत्र है राम ने जो मंत्र जिस से आराधना की, नमामि शमीशान निर्वाण रूपम विभुम व्याप्तकम ब्रह्म वेद स्वरूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम तुरीयम। ये मंत्र जो है ये कितना शानदार मंत्र है, आप सुनेंगे बड़ा पुलकन हो जाएगा आपके अंदर, ठीक है। ऐसे ही म, जो ये तांडव है, तांडव का जो मंत्र है, और तांडव तो एक मंत्र जो बड़ा कॉमन है, इसके अलावा और भी बड़ी श्रृंखलाएँ लिखी है रावण ने, तो उसका सारा मंत्र ऐसे शब्दावलियों का प्रयोग किया है उसने कि जो आपके रोम रोम को पुलकित करने की क्षमता रखता है। शिव की आराधना में रावण का मंत्र बड़ा उपयोगी साबित होता है। ऐसे ही नरसिंह अवतार जब होता है तो नरसिंह अवतार का भी मंत्र इसी तरीके का है, बहुत हार्ड, रिजिड, डिफिकल्ट श्रेणी का मंत्र है। तो बेसिकली भक्ति का होना बहुत जरूरी है। शुद्धि के बिना आपका, आपकी भक्ति बेकार है। शुद्ध होना बहुत जरूरी है। शुद्धि तीन प्रकार की होती है। अंतःकरण से, यानी कि सबसे पहले अपनी आंतरिक चेतना को शुद्ध कीजिए, आपको प्योरीफाइड सोल बनना पड़ेगा। मैं आपको बार बार ये बात बताता हूँ कि जब तक आप सज्जन हैं तब तक आप सफल हैं। जिस दिन आपने असज्जनता धारित की, दुनिया ठग रही है, ठग लेने दो, ठग जाओ। सीधे व्यक्ति के साथ अगर कोई उसे कोई ठगता है तो दुनिया का सबसे बड़ा पाप उसे लगता है, ठीक है। इसलिए सीधे बनने की कोशिश करो, ठगे जाओगे तो कोई हानि नहीं है आपको, क्या लेके आए हो क्या लेके जाओगे, बार बार गीता ये बात बोलती है, ठीक है। तो आप बिल्कुल इन चीज़ों में मत परेशान हो कि नहीं नहीं आपको बुद्धिमत्ता नहीं लगानी, कोई चीज़ आपकी बेकार हो रही है तो नहीं नहीं कैसे मैं दिमाग लगा के जीतूं, दिमाग लगा के मत जीतो, ठीक है। अनीति पे प्राप्त सफलता की अपेक्षा नीति पे चलते हुए असफलता को शिरोधार्य करेंगे। ये हमारे गुरुजी ने हमें बीज मंत्र दिया, मूल मंत्र दिया, बोले बेटा ये प्रॉमिस करो कि ये ये फॉलो करोगे। ये लाइन आप भी अपने दिमाग में बैठा लीजिए, मैं आपको देता हूँ क्या है लाइन। अनीति पे चलते हुए प्राप्त सफलता की अपेक्षा नीति पे चलते हुए असफलता को शिरोधार्य करेंगे। यानी नीतियों पे चलते हुए यदि असफलता मिल जाए तो स्वीकार कर लो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अनीति करके जीतो मत। अगर जीतते हो ऐसे ऐसे अनीति करके तो उसका कोई मूल नहीं बचता है आपका। Got it? तो ये शुद्धि हो गई। उसके बाद आसन, आसन बड़ा जरूरी है। जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे आपने सीरियल्स आते थे कि उसमें गणासुर पहुँचा पड़ा है हिमालय पे, वो पानी में डूब के आसन कर, वृक्षासन में मंत्र जप रहा है, है ना, वृक्षासन में हिल भी नहीं रहा है और वो मंत्र जप रहा है। कोई एक है वन हैंड स्टैंड करके मंत्र जप रहा है। आपसे ये सब होगा नहीं, तो आप बिना मतलब मतलब एक पोज में बैठ जाइए, सामान्य वज्रासन में बैठ जाइए या सुखासन में बैठ जाइए, पद्मासन में बैठ जाइए, किसी पर्टिकुलर कंडीशन में। और आसन का एक और मतलब होता है, जैसे ये मैंने आपको बताया <clears throat> जब हम लोग मुद्रा लगाते हैं या प्राण क्रिया करते हैं तो उसके दो मतलब हुए, लेकिन आसनों का भी दो मतलब होता है। एक होता है जिसपे आप बैठ रहे हो, किस चीज पे बैठ रहे हो, that is also important. Vishnu भगवान के लिए आसन क्या है? शेषनाग आसन है। भगवान शिव के लिए क्या है? मृगशाल जो है वो शिव, शिव भगवान का। ब्रह्मा के लिए क्या आसन है? कमल का फूल है। आपके लिए क्या? अच्छा, आसनों का भी अलग अलग आसनों का ज्योतिष ने प्रभाव बताया है, कभी बताऊँगा आराम से आपको। योगाचार्य को भी इन आसनों का नियम फॉलो करना चाहिए। आजकल तो ये ये सिंथेटिक मैट आ चुकी है, प्लास्टिक वाली, ये रबड़ वाली, तो चल जाता सारा काम, लेकिन योगाचार्यों का आसन नहीं होता है। ऐसे आचार्य जो आप, अगर आपको कभी साधना के लिए जाना पड़ा तो ऐसे आसनों से काम नहीं चलेगा। कुश का आसन होता है, कुश जानते हो, एक कटीली घास होती है, है ना, उसका आसन बनता है। फिर अलग अलग प्रकार की घासों का आसन बनाया जाता है, और बहुत सारी चीजों का आसन है, पर्वत, शिलाएँ, श्रृंखलाएँ, फूल, माला, बहुत सारी चीजों का आसन बनाया जा सकता है। तो डिपेंड करता है कि आप किस तरीके के आसन पे जा रहे हो। तो दो चीजें, एक तो आपका meditative pose, that is also आसन, और जिसपे बैठने वाले हो, मेक श्योर कि मंत्र जपने के दौरान किसी भी कंडीशन में आप पृथ्वी तत्व के डायरेक्ट टच में नहीं आ सकते। यदि आप टच में आएँगे तो आपके मंत्रों की श्रृंखला शून्य मानी जाती है, यानी मंत्र आपका वो सारी पृथ्वी में फैल जाता है, ठीक है। यानी कि आप कभी भी आसन लगाने के बिना यदि आप बैठ के कर रहे हैं तो आपको किसी चीज के ऊपर ही बैठना है। और एक और चीज, आपका जो आपकी जो आसनी है जिस पे आप बैठ के पूजा कर रहे हो या मंत्र जप रहे हो, वो किसी और के साथ साझा नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है। और इसे सारे धर्म फॉलो करते हैं, सिर्फ हिंदुइज्म फॉलो नहीं करता, जैनिज्म, बुद्धिज्म, इस्लाम। इस्लाम जबकि इतना राइवल है लेकिन फिर भी वो इसे स्वीकार करता है। वो भी अपने आसनों पे बड़ा फोकस रहते हैं और वो शुद्धि क्रिया भी वो बहुत ज्यादा करते हैं। जब भी उनको नमाज अदा करनी होती है तो वो जाके सबसे पहले हाथ पैर बड़े अच्छे तरीके से धोते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है कि शुद्धता बहुत जरूरी है। और हमारे में तो और ज्यादा शुद्धता बताई गई है कि आपको यदि अभी जब नवरात्रि की साधना होगी तो ये सब यूज करेंगे हम लोग, ठीक है। नवरात्रि में आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी अगर मान लो एक बार यूरिन चले गए, पेशाब करने चले गए, तो वापस आके आपको ड्रेस चेंज करना है। और फिर शुद्धता का एक मंत्र होता है, पानी लेके गंगा जल लेते हैं या गंगा जल में पानी मिला के रखिए, गंगा जल लेके फिर शुद्धता का मंत्र होता है। बताओ क्या होता है शुद्धता का मंत्र, किसी को याद है? पानी लेके छिड़कते ऊपर तो शुद्धता का मंत्र बताओ। विजय जी बोलिए कुछ।
सर ओम पवित्र अपवित्र करके है, पूरा याद नहीं है। शांति कुंज में करवाया जाता था ये।
हम्म, चलिए सब बताऊंगा मैं आप लोगों को क्या होता है। बहरहाल अम, पांचांग सेवन, पांचांग सेवन होता है यानी कि बेसिकली पांचांग सेवन जो है वो ज्योतिष ज्योतिष विधान के तहत लिया जाता है। पांचांग सेवन का अ, मान लीजिए जिस जिस भी ईश्वर की हम लोग अ, प्रक्रिया करते हैं ना, उनमें हम लोग अलग अलग चीजें उन्हें उन्हें प्रोवाइड कराते हैं, अलग अलग चीजें जिन चीजों से हम उनकी आराधना कर रहे हैं। और बेसिकली पांचांग का मतलब होता है पांच अंगों वाला, पांच चीजें जो होती हैं वो इसमें देखते हैं। तो अब इसमें क्या क्या होता है सामान्यतः, वैसे तो जनरली इसमें बहुत सारी चीजें मानते थे पहले, देखते थे कि अ, किस तरीके से अ, आप क्या क्या चीजें दे रहे हैं, डिवोट कर रहे हैं। बट अभी उसके पांचांग सेवन का अर्थ जो है वो और थोड़ा सा अलग तरीके से लिया जाता है। कई बार हम लोग पांचांग सेवन में क्या करते हैं अ, कि अपना जो काल है, जो समय है, जो तिथि है, वो देखना शुरू कर दिए। तो इसका भी दो अर्थ निकल के आया। पहला अर्थ क्या निकल के आया कि पांच चीजों से ईश्वर की आराधना करते हैं, जिसमें अ, हल्दी चढ़ाते हैं, कुमकुम चढ़ाते हैं, ये सारी चीजें होती है। तो ये पांचांग सेवन एक ही हो गया। और दूसरा हो गया कि दिन हो गई, तिथि हो गई, और किस समय आपको कौन सी आराधना कर, है ना, वो भी नक्षत्र कौन सा हो गया, और कौन से कर्ण में चल रहा है, और कौन सा योग चल रहा है। योग जानते हो, ये वाला योग वही ऐसा आप वाला योग नहीं है। योग का मतलब होता है जैसे अलग अलग कंडीशंस को, कोनोटेशंस को योग बोलते हैं कि ये कंडीशन चल बढ़िया जैसा ही, लेकिन वो कुछ और चीज होती है, ठीक है।
चौघड़िया सर, चौघड़िया।
कि आज जैसे काल काल योग चल रहा है, काल सर्प योग चल रहा है, है ना, ये योग इस तरीके का। तो पांचांग सेवन का दो अगेन दो व्यापक अर्थ हमें देखने को मिलता है, जो मैंने आपके साथ साझा किया। उसके बाद आता है आचरण या आ, आ, आचर आचार सेवन, है ना, आचरण सेवन। <clears throat> तो ये सिंपल है, वापस आपके आप किस उद्देश्य से अ, इस चीज को करते हुए जा रहे हो वो इसके तहत आता है। आचार्य सेवन बड़ा इंपॉर्टेंट तब हो जाता है जब आप, आप किसी प्रैक्टिस को ये डिसाइड कराते हो कि हाँ मैं इस कारण से कर रहा हूँ, ठीक है, आपका क्या मोरल वैल्यूज है, क्या एथिक्स है आपकी, तो वो आचार सेवन के तहत आ जाती है, ठीक है। उसके बाद है धारणा। धारणा का मतलब होता है मेंटल अपीयरेंस आप कह सकते हो कि आप किस चीज के लिए वो मंत्र जप रहे हो। जैसे मारण मंत्र होता है, मारण मंत्र क्या होता है, आपने देखा है बस वगैरह में अ, लिखा रहता है कि खोया प्यार पाए, है ना। <laughs> सास के झगड़े को निपटाने के लिए अ, आपने देखा है बाबा बंगाली वाला जो ऐड आता है बस वगैरह में जब आप जाते हैं ना, तो आजकल हमारे नोएडा शहर में बड़े बाबा बंगाली आए हुए हैं सब, वो बता हर जगह लिखे रहे कि आपके ऊपर भूत का साया है, आए बाबा बंगाली के पास। ये बाबा बंगाली यानी कि जो मारण मंत्र होता है, जैसे किसी को मान लो कोई दूर बैठा पड़ा है और उसको आपको यहीं से अपने मंत्रों से उसको भस्म कर देना, भस्म इन the sense उसको बुखार ला देने है, बीमार कर देना है, उसकी सफलता रोक देना है। जेलेसी, आपने ये कभी सुना होगा ना कि आपके ऊपर किसी की किसी की उम, कोई बुरे तरीके से देख रहा है, बुरे नजर से आपकी तरफ देख रहा है, ये सारी चीजें। तो मारण मंत्र जो होता है वो बेसिकली इसी के तहत आता है, वो आपके कारण के तहत आ जाता है कि आप आप किस प्रकार के किस प्रकार के उद्देश्य से मन वो कर रहे हो। और वैसी ही धारणा आप सामान्य मंत्र भी जपते हो, और इसके पीछे भी बड़ा एथिक्स है। मैं आपको कभी जब आप योग्य हो जाओगे तो ये सब बताऊँगा कि कैसे मारण मंत्रों का प्रयोग किया जाता है। इसमें क्या होता है कि आपको मान लो कोई दूर बैठा है और अ, आपका शत्रु है और आपके लिए वो घातक होने वाला है, तो आप अपने मंत्रों का प्रयोग करके उस व्यक्ति को उधर ही उधर ही ब्लॉक कर सकते हो, आने की जरूरत ही नहीं है उसको, ये वो यहाँ आएगा ही नहीं, आपके पास नहीं जाने वाला। तो ये ये गायत्री महाविज्ञान ने इसका बड़ा अच्छा वर्णन किया है। हमारे गुरु जी की किताब है पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी की, आपको कभी मौका मिले तो गायत्री महाविज्ञान जरूर पढ़िएगा, उसमें बड़े मंत्र ऐसे दिए गए हैं जिसमें ये सब मंत्र आता है कि कैसे, और अ, इसी में अ, अणिमा गरिमा लघिमा सिद्धियाँ प्राप्त करना, शरीर त्याग करना, एक शरीर से दूसरे पर काया प्रवेश, ये सब उसमें दिया हुआ है, ये सारा सिद्धांत उसमें दिया हुआ है। ठीक है, तो
सर भाग दो में।
बेसिकली वो मूल वाली तो प्रति नहीं है, पहले एक ही प्रति थी, अब उसे दो हिस्सों में बांट दिया, भाग वन भाग दो में।
हम्म। सर तीन भाग में है ना वो संयुक्त संस्करण जो है तो भाग दो में ही मंत्रों का विशेष वो है।
तो आप जानते हैं ब- मथुरा से जो प्रकाशित होती थी पहले, वो उस वाले में और डेटाबेस था, बाद में उसे कम कर दिया, अब तो जो नई प्रकाशित आ रही है उसमें बहुत डेटाबेस कम कर दिया। ठीक है, फिर आता है अ, अगला है प्राण क्रिया। प्राण क्रिया की तरफ आप चलते हैं जब, तो प्राण क्रिया अ, जैसे ये अभी बता रहे थे, प्राण अपान समान व्यान उदान, इन सब का मंत्र होता है। ठीक है, म- इन सब सारे प्राणों को ऊर्जित जागृत करना पड़ता है, और बिना इनके जागृति के, बिना इनका भी मंत्र होता है, प्राण और अपान और समान और व्यान उदान, इन सबको जागृत करने का मंत्र होता है। इन मंत्रों के आधार पे आप देखेंगे कि आपकी शरीर धीरे धीरे जागृति की तरफ जा रही है। तो प्राण बाखूबी आप जानते हैं, पाँच प्रकार का प्राण होता है, पाँच उपप्राण होता है, प्राण अपान समान व्यान उदान और नाग कूर्म कृकर देवदत्त धनंजय। इन सबका सबका जागृत होना बड़ा आवश्यक है। मंत्र पढ़ने के दौरान छींक नहीं आनी चाहिए, तो छींक के लिए कौन सा प्राण जरूरी होता है बताओ?
त्रिकल।
हाँ, और जमाई के लिए?
धनंजय।
हाँ, ये सब याद होना चाहिए आपको बिल्कुल तुरंत। ये सब नहीं आना चाहिए, यानी जब आप मंत्र पढ़ रहे हो तो ये सारी चीजें, ये सारा प्राण आपके कंट्रोल में हो, ताकि मंत्र पढ़ते पढ़ते छींक ना आ जाए। ओम भूर्भुवः सब बोले और उसके बाद मारा जोर से छींक, मंत्र ही दूषित हो जाएगा। ठीक है। <laughs> तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
आ गई तो
हम्म।
आ गई तो क्या है मतलब उसका?
आ गई तो फिर शुरू करो, और फिर पहले प्राण को संतुष्ट करो, इसीलिए तो बताया है। अभी तो मंत्र जपना ही नहीं शुरू किया। सोलह प्रकारों में हमने अ, अभी हम प्राण क्रिया तक पहुँचे हैं, अभी तो हमने जप शुरू ही नहीं किया है, इसीलिए प्राण को पहले संतुष्ट करते हैं। ये सब जब
सर पर कंट्रोल नहीं है ना उबासी पर तो है कि आलस आ रहा है नींद आ रही है पर छींक तो अपने आप आ जाती है।
प्राण पढ़ा ही नहीं तुमने ना बेटा, प्राण पढ़ो। नाग को अगर आपने साध लिया तो ऐसा नहीं है कि छींक आ जाएगी, नाग कंट्रोल कर लेता है, इसीलिए तो है वो नाग करता ही छींक का है। तो फिर हमारे योग पढ़ने का मतलब ही क्या रहा कि हमने नाग को कंट्रोल ही नहीं किया। तो सारा प्राण कंट्रोल किया जा सकता है। अरे प्राण को तो सारे प्राण को एक में प्रवाहित करा दिया जाता है। आप ये भी तो देखो, सुषुम्ना जब जागृत करते तो करते क्या है, यही तो करते हैं, सारे प्राण को इधर उधर जो शरीर में दौड़ रहा है सबको एक जगह घुसाया और एक साथ मिला के बीच नाड़ी से प्रवाहित करा दिया। इतनी कैपेसिटी होती है मेडिटेशन में, ध्यान में। तो हमें कंट्रोल ही तो करना है, यही तो बता रहे हैं योग में करते क्या है हम लोग, प्राण का और क्या यूज क्या है। छींक तो आएगी, लेकिन जनरल पब्लिक के लिए छींक छींक है, आपके लिए छींक किसके द्वारा है वो जरूरी है। आप योगाचार्य हैं तो आपके लिए वो छींक नहीं है। आप उबासी ले रहे हो तो इसका मतलब वो कौन एक्टिव हुआ, कौन सा प्राण एक्टिव हुआ, वो आपके लिए जरूरी है। उबासी इसलिए नहीं आ रही है दूसरों के लिए, नींद के कारण उबासी आ रही है, आलस्य के कारण आ रही है। आपके लिए उबासी फला प्राण के जागृति के कारण से आ रही है, जो भी प्राण आपका जिस भी हिसाब से चल रहा हो। ठीक है, इसीलिए अभी मंत्र योग में सब ये सब पहले बता रखे हैं कि आप लोग पहले इन चीजों को फॉलो करते हैं, इसलिए लास्ट में जप को रखा हुआ। ठीक है, उसके बाद प्राण क्रिया के बाद आती है मुद्रा, फिर आप लगा के मुद्रा में बैठोगे, मेडिटेटिव पॉइंट जो भी होता है, जिस भी मुद्रा का अध्ययन होता है, मुद्रा विज्ञान आप बखूबी पढ़े हैं, उसके विषय में भी हम लोग वार्ता करेंगे। तो मुद्रा आपको लेना बहुत जरूरी है कि आप कौन सी मुद्रा ले रहे हो, आकाश मुद्रा, पृथ्वी मुद्रा, जल मुद्रा, अग्नि मुद्रा, वायु मुद्रा, जैसा मंत्र होता है वैसी ही मुद्रा लेते हैं। सामान्यतया तो ये प्रणाम मुद्रा जो होती है, जो इन जनरल हम लोग यूज करते हैं कि प्रणाम वाले भाव में, कई बार लिंग मुद्रा का भी प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आपने देखा होगा एक जो जब ज्योतिर्लिंग की पूजा होती है तो आपने देखा होगा वो जाके ज्योतिर्लिंग के सामने ऐसे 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 करके फिर ऐसे करते हैं, फिर ऐसे ऐसे ऐसे, देखा कभी अघोड़ियों को देखा है अघोड़ी साधना में वो ऐसे करते हैं, फिर जैसे मान लो साम, सामने अगर रखा पड़ा है ना तो वो पहले अंगूठे से लगाएँगे, फिर उसको प्रणाम करेंगे, फिर उठा के फिर यहाँ लगा के फिर घुमा के फिर अलग अलग तरीके से वो मुद्रा होती है। अ, अघोड़ी साधना में मुद्रा का बड़ा सही प्रयोग किया जाता है। ठीक है, लेकिन हम लोग इन जनरल वाले में जब हम मंत्र का अभ्यास कर रहे हो तो सिंपल मुद्रा लगा सकते हैं, वो हमारे लिए बस पूर्ण है। फिर बात आती है तर्पण की। तर्पण का मतलब होता है किसी चीज को तारने के लिए विधियाँ करना, ये भी मंत्र से संबंधित एक प्रक्रिया है, आपके लिए बहुत जरूरी नहीं है। मीनवाइल आगे चलते हैं। हवन, हवन में क्या करते हैं, हवन में वो मंत्रों के साथ स्वाहा का जो भी उद्घोष होता है, लेकिन ये पूरा प्रॉपर हवन नहीं होता। प्रॉपर हवन इन द सेंस कि ये पूर्ण मदः पूर्ण मिदम वाला हवन नहीं है, यानी सारी चीज़ों को इसमें स्वाहा नहीं करते। इसमें सिंपल होता है कि ईश्वर आराधना के लिए हमें एनवायरनमेंट को जो एक्टिवेट करना है हमारा जो भी, क्योंकि देखो पहले क्या होता था, रामायण में इसका बहुत सही उदाहरण आया है कि जब पहले ऋषि वशिष्ठ वगैरह लोग जब पूजा करते थे तो राक्षस आया करते थे और उनके हवन में फेंक देते थे, क्योंकि उनको मंत्र जपना होता था। मेडिटेशन करने के लिए जो उनको मंत्र जपना है उसके लिए उन्हें पहले हवन करना पड़ता था, और राक्षस आते थे और हवन के ही कंडीशन को बिगाड़ देते थे, क्योंकि बाकी सारी चीजें वो मंत्र जप में नहीं बिगाड़ सकते थे। वो क्या करते थे, हवन में पानी डाल देते थे, किसी जीव को लाके फेंक देते थे। फिर राम को वो पकड़ के लाए कि राम चलो इन राक्षसों से मेरी रक्षा करो, ताकि हम लोग अपने हवन को करें और फिर मंत्र जाप करना शुरू करें। ठीक है। फिर हवन के बाद बलि आता है। बलि का मतलब किसी एक चीज का त्याग करना, कोई भी एक नकारात्मक चीज है उसको छोड़ना, बलि के तहत आता है। फिर आता है यज्ञ। यज्ञ प्रॉपर हवन को बोलते हैं। यज्ञ यानी वैदिक मंत्रों के साथ जब यूज करना आप शुरू कर देते तो फिर वो यज्ञ की कंडीशन में प्रवेश कर जाता है। फिर आता है ध्यान, मेडिटेशन की कंडीशन में आप, सॉरी, यज्ञ के बाद जप की तरफ जाते हैं। जप इन द सेंस अब मंत्रों का उच्चारण लगातार मल्टीपल टाइम उसको पढ़ना शुरू करते हैं। अच्छा, ये जप जो होता है ये अनुष्ठान के तहत आता है। अनुष्ठान जानते हो किसे कहते हैं? जब मंत्रों की श्रृंखला बहुत बड़ी हो जाती है। अनुष्ठान का मतलब होता है कि जैसे दस दिनों के अंदर हमें एक लाख मंत्र जपना है, चालीस हजार मंत्र जपना है, पचास हजार मंत्र जपना है, तो वो अनुष्ठान कहलाता है। तो वो जप के कई मल्टीपल प्रकारों से अनुष्ठान बनता है। सामान्यतः चालीस हजार मंत्रों का, मिनिमम चालीस हजार मंत्रों का एक अनुष्ठान होता है। आप अभी जब नवरात्रि साधना करेंगे तो आपसे कोशिश कराई जाएगी कि चालीस हजार मंत्र जपा लिया जाए। ठीक है, और ये आठ दिन के अंदर, सात दिन के अंदर कंप्लीट हो जाता है। ठीक, ये हो गया ध्यान।
सर चौबीस हजार।
चौबीस हजार मंत्र जो भी है, चौबीस हजार, चालीस हजार, चौबीस हजार इसलिए बोलते हैं गायत्री मंत्र में चौबीस चौबीस अक्षर हैं, तो इसी आधार पे चौबीस हजार मंत्रों का है, लेकिन उसे आगे भी बढ़ा सकते हैं, लाख, एक लक्ष्य मंत्र कर सकते हैं।
आठ दिन।
अच्छा, एक चीज और मैं बता दूं, यदि किसी मंत्र को आपने एक लाख बार जप लिया तो वो मंत्र आपका सेमी सिद्धि की तरफ प्रवेश कर जाता है। सेमी सिद्धि का मतलब होता है कि जैसे कुत्ता दौड़ा लिया आपको <laughs> तो उस मंत्र को बोल के कुत्ते को भगा सकते हो, इतनी पावर आती है। यानी छोटी चीज उदाहरण दे रहा हूँ मैं आपको। बुखार हो गया, एकाएक आपकी सांस अटक गई, कोई चीज अटक गया, या आपके सामने कुछ ऐसा हुआ, आपका क्लाइंट अभी हार्ट, उसका हार्ट फेल होने वाला है, तो आप यदि एक लाख बार अगर कोई मंत्र जपे हुए हो अपने जीवन में किसी भी मंत्र को, तो आप यदि उस मंत्र को त्वरित भाव से भाव विभोर होकर आमंत्रित करोगे तो मंत्र की शक्तियां बड़े रफ्तार में कार्य करती हैं, मरता हुआ आदमी भी बचा सकते हो अपने मंत्रों की श्रृंखला से। इसलिए आपको मंत्र जरूर जपना चाहिए, ये बात याद रखिए, जप आपका जरूर सिद्ध हो, ऑलवेज रिमेम्बर अबाउट दैट. कभी भी ऐसा हुआ कि अगर आपका मान लीजिए योग करा रहे हो और कोई क्लाइंट ऐसी कंडीशन में आ गया, बीमार हो गया, कुछ हो गया, सडन उसकी सांसें रुक गई, हार्ट अटैक ही होने वाला है, तो बाकी चीजें होंगी तो होंगी, लेकिन इनिशियल पॉइंट ऑफ व्यू पे आप उस जप का प्रयोग कर सकते हैं, मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं, और वो बड़ा तेज कार्य करता है। ये जो मंत्र होता है बहुत तेज कार्य करता है मेरे जीवन
सर इसका बहुत बड़ा निगेटिव फीडबैक है।
नीट में हम बताइए।
क्या कह रहे हैं?
सर अगर हम इसका प्रयोग उस पर कर दिए तो एनर्जी कांट बी डिस्ट्रॉय, वो हमारे ऊपर आ जाती है फिर तो सारी चीजें।
नहीं, ऐसा नहीं है। ब- म- जैसे अगर मान लीजिए उनके ऊपर अगर आप उसे, एक चीज मैं आपको बताऊँ, अ, जब आप योग पढ़ रहे हैं तो दो चीजों का हमेशा प्रयोग होता है। एक है कि अगर आप भक्त वत्सल होकर मंत्रों का प्रयोग कर रहे हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय वो प्रयोग कर रहा है तो उसे फेंका जा रहा है, ठीक है, ऊपर उठा के हाथी को फेंक दिया।
हम्म।
अब वो नमो भगवते वासुदेव इस आधार पे नहीं बढ़ रहा है कि मैं तुम्हारा नाश कर दूँगा मेरे पिता, वो बोलता है पिता आप पूजनीय है, ठीक है, आप मेरे पिता आप पूजनीय हैं, लेकिन मेरे को बचना है तो मैं ओम नमो भगवते वासुदेवा पढ़ता हूँ, तो मेरे को हाथी के स्वरूप में आके नारायण बचाएँगे। तो हमारा ये उद्देश्य होता है कि हम अपने जब भी हम मंत्र पढ़ रहे हैं तो ऐसा नहीं कि हम अ, सर्वशक्तिमान हैं, हम अनुरोध स्वरूप में जाते हैं कि हे प्रभु अ, देखो अब आपका काम है, मैं तो आपको याद कर रहा हूँ, सिर्फ हमारा कार्य इतना है। मंत्र की ऐसी शक्ति आपके पास नहीं है कि वो बंदूक की गोली जैसे कि मार दिया तो खत्म कर दिया, ऐसी शक्ति तो अभी आएगी भी नहीं। लेकिन अ, आप तुरंत शरणागति में पहुँच जाते हैं, और शरणागति जो है वो बहुत तेज शक्ति देती है। यही प्रहलाद, यही ध्रुव के साथ भी था, यही प्रहलाद के साथ था, उसको लेके उसकी मौसी बैठ गई, बुआ उसकी, और वो बेचारी उसको तो म, सिद्धियाँ प्राप्त थी, सिद्धियाँ प्राप्त थी, अग्नि जला नहीं सकती थी उसे, ऐसी सिद्धि प्राप्त थी उसकी बुआ को, लेकिन बट स्टिल जल गई, होलिका बन गई वो। होलिका जलाते हैं इसीलिए तो जलाते हैं हम लोग, वो अग्नि भी उसे जला दी, इतनी सिद्धि होने के बावजूद। मंत्रों का उद्देश्य बड़ा पायस होना चाहिए, वो भी मंत्रों से ही सिद्ध किया था उसने। जिसने अग्नि, अग्नि होलिका जो थी वो कैसे जल गई, अग्नि ने क्यों जला दिया उसको? मंत्र उसके सिद्ध थे बावजूद अग्नि जला दी उसे, क्यों? क्योंकि उसका उद्देश्य पवित्र नहीं था, उसका उद्देश्य था कि मेरे को हानि। आपको फिर बताता हूँ कि मारण मंत्रों में ऊर्जा नकारात्मक कार्य बहुत तेज करेगी, लेकिन यदि वो संहारक मंत्र, यदि यदि वो अ, सृजन करता मंत्र है, सृजनात्मक मंत्र है, तो वो आप छोड़ो, आपके गुरुओं से भी मंत्र खींच के आ जाएगा। फिर आप बोलोगे एक बार ओम भूर्भुवः स्वः तो पचास कई हजार मंत्र फिर आपके सपोर्ट में आ जाएँगे, क्योंकि सृजना जो है ना वो बड़ा शानदार कार्य करता है। मंत्र की सबसे खासियत यही है कि वो सृजनात्मक शैली में कार्य करता है। बहुत सारे, एक नहीं हजारों उदाहरण है इसमें सनातन में तो, कि जहाँ मंत्रों का प्रयोग किया गया है और मंत्र जो सिद्ध है उस मंत्र में उसका मंत्र काम नहीं किया है, और बिल्कुल एक जो पहली बार उस मंत्र को बोल रहा है उसकी उसका मंत्र ज्यादा पावरफुल काम किया है। मैं इसीलिए बता रहा हूँ कि ये सारा मंत्र जो है ये सब बात कर डिपेंड करता है सृजना पे और आपके अ, नकारात्मक पे। नकारात्मक वैल्यू पे अगर आपको जाना है तो अघोर साधना की तरफ चले जाओ। अघोर जो है, अघोरी जो है वो उनकी स- साधनाएँ जो है वो सामान्यतः नकारात्मक सकारात्मक के परे होती हैं, क्योंकि उनकी उनकी टेंडेंसी ही शुरू से ही ऐसी होती है। अघोर साधना जो होती है, जो काल कालिका साधना है, काल भैरव साधना, ये सारी साधनाएँ अ, नकारात्मक और सकारात्मक श्रेणी की दिशा से ऊपर होती है। लेकिन बाकी देवताओं में ऐसा नहीं है। बाकी देवताओं में सबको आपको हमेशा अ, सकारात्मक ही यूज करना। ठीक है। लास्ट फिर आता है समाधि।
जप के बाद फिर आता है ध्यान। जैसे जब करोगे तो जब करते करते आप एक कंडीशन में पहुंचोगे जिसको अजपा जप बोलते हैं। अजपा जप के बाद आप ध्यान की अवस्था में पहुंच जाओगे और अल्टीमेट ध्यान जिसका कोई वर्णन नहीं है, उसी के अ, अंतिम पार्ट को समाधि बोला जाता है। Mantra Yoga, सोलह सदस्यीय Mantra Yoga जो है वो इसी के साथ समाप्त हो जाता है। Got it?
Sir दि- दिव्य देश वो रह गया भक्ति।
हम्म, दिव्य देश सेवन किस पर्टिकुलर कंडीशन में आप पूजा कर रहे हैं, that is also important. Divya देश सेवन जैसे पहाड़ों पे हो, समुद्र पे हो, आप समुद्र के किनारे राम मंत्र जपते हैं तो उनका उनका अलग तरीका है। जैसे केदारनाथ की पूजा होती है तो वो अलग तरीके से, रामेश्वरम में पूजा होगी तो अलग तरीके से होगी। शिव की सेम पूजा है। चलिए,
सर श्लोक और मंत्र में क्या डिफरेंस है?
श्लोक, श्लोक जो होता है वो बेसिकली नियमित मात्राओं को फॉलो करता है और मंत्र नियमित मात्रा को फॉलो नहीं करता है। ऐसे ही चौ चौपाई, सोरठा, छंद, बरवै, ये सब नियमित मात्रा को फॉलो करते हैं और ये उसे फॉलो नहीं करता है। मंत्र फॉलो नहीं करता। मंत्र संस्कृत निष्ठ होता है, श्लोक जो होता है वो अन्य भाषा में भी हो सकता है। ठीक है, श्लोक जो होता है वो देवताओं के अ, उनको अ, प्रसन्न करने के लिए बोला जाता है और मंत्र जो होता है उनसे शक्ति की कामना के लिए किया जाता है। श्लोक जो होता है वो सामान्यतया अ, जैसे ये श्लोक के कई सारे उदाहरण आप ले सकते हैं कि अगर आप ईश्वर के सामने जाकर उनके गुणों का ज्ञान करते हैं तो वो वो श्लोक के तहत आ जाता है। और मंत्रों में ऐसा होता है कि आप बस आराम से अ, <clears throat> आप उनसे शक्ति प्राप्त करने की अ, कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो ये इसके तहत आता है।
सर बलि को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिए सर।
बलि का मतलब होता है त्याग, किसी चीज को छोड़ना, त्यागना। जब भी आप किसी चीज को त्याग रहे हैं, कोई चीज जैसे नकारात्मक है, जैसे आप टाइम ओरिएंटेड नहीं है, तो वो बलि के तहत आता है। बलि का कई उदाहरण, बलि शब्द ही बलि से आया है। राजा बलि जो थे उन्हीं से ही ये शब्द बन के आता है, बलि। ठीक है, राजा बलि की कहानी आप लोग बखूबी जानते हैं। बलि जो थे वो, बलि कहानी जानते हो क्या है कहानी? नहीं जानते हो राजा बलि के बारे में? और विष्णु भगवान का एक पूरा अवतार हुआ है।
जानते हैं सर।
हाँ, विष्णु भगवान
सबसे बड़ा दानी था सर वो।
दानी था नहीं, दानी थे।
वामन अवतार।
सर वो जिस जिन्होंने तीन पैर तीन पैर में जब विष्णु भगवान ने पूरी अर्थ को नाप दिया था।
वामन अवतार।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली दानी था नहीं दिव्या जी, दानी थे। किसी का भी नाम।
और चिरंजीवियों में भी उनका नाम है, सात चिरंजीवियों में भी उनका नाम है।
Yes sir, sorry.
हाँ।
दानव होते हुए भी बहुत बड़े दानी थे और उन्हें ये पता भी पड़ गया था कि विष्णु भगवान है वो और उनसे छल से वो लेना चाहते हैं, बट स्टील वो इतने दानी थे दानव होके भी कि उन्होंने कि उन्हें शुक्राचार्य ने बताते हुए भी उन्होंने दान कर दी थी वो चीज।
दानव दानव नहीं है, दानव राक्षसों की विकृत प्रवृत्ति होती है, राक्षस योनि थे। आपको पता है, आप सभी लोगों में से कुछ लोग देव योनि में पैदा हुए होंगे, बहुत सारे लोग होंगे जो राक्षस योनि में पैदा हुए होंगे, बहुत मा- मानव योनि में पैदा हुए। आप भी अभी अपने ज्योतिष से जाके चेक कराना, गूगल से चेक करना, गूगल भी बता देगा, ठीक है, कि आप कौन सी योनि से जन्मे हो, कि आप दानव योनि में हो, राक्षस योनि में हो, अ, या राक्षस योनि में हो, देव योनि में हो, मनुष्य योनि में हो, किस योनि में हो। ठीक है, तो उसी हिसाब से आपका आचरण होगा, चाहे जितना भी परिवर्तित कर लो। तो राक्षस योनि में जन्म लिया था जो जन्म हुआ था वो महाराज बलि का, ठीक है। बलि का मतलब बेसिकली त्याग, तितिक्षा, तपस्या, कैसे आप किसी चीज को डोनेट कर रहे हो, that is बलि। उन्हीं के नाम से बना। बाद में उसको उत्तर वैदिक काल में, पुराणों के काल में जीव हत्या से जोड़ दिया गया और धीरे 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 जैसे मैं बता रहा था ना, उज्जैन में जो ये काल भैरव है उनको अंग्रेजी शराब बेची जाती है ज्यादा, कि अंग्रेजी शराब से काल भैरव जल्दी प्रसन्न होते हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। वो सुरापान करते थे। अब सुरापान को शराब में परिवर्तित कब कर दिया गया ये से ये किसी को नहीं पता। सुरापान जो होता है, सुरापान या इसको सोमरस का पान बोलते थे बेसिकली, सुरा भी क्यों, सोमरस बोलो। सोमरस को लोग समझते हैं कि ये शराब को सोमरस बोला जाता है। सोमरस बेसिकली एक पौधे का रस होता है जो पहाड़ों पे मिलता है, केदारनाथ वैली से ऊपर सोमरस बड़ा शानदार चलता है, वो वहाँ चलता है। तो वो वृक्षों का फू, फूलों का बेसिकली एक रस होता है जिसे सोमरस बोलते हैं, वो चाहिए होता था। तो उसके चक्कर में अब शराब से नहला रखा है पूरा का पूरा मंदिर, है ना। तो यही है, भ्रांतियां हैं, चीजें गलत हो गई। श्लोक चलो ठीक है, हो गया। और कुछ?
सर
हाँ जी।
सर जैसे हम लोग योगा क्लास लेते हैं तो बहुत सारा ऐसा भी होता है कि उसके अंदर नेगेटिव एनर्जी है या उस प्लेस में नेगेटिव एनर्जी है, तो हम उस नेगेटिव एनर्जी से बचने के लिए किस मंत्र का प्रयोग करें कि हम पॉजिटिव बने रहें?
आप दो तरीके हैं, एक तो किसी निगेटिविटी को ठीक करने का। सबसे पहले तो ये है कि उस जगह पे, जैसे कोई ऐसी जगह है जहाँ पे आपको सिर्फ एक बार जाना है, तो तो अच्छा, निगेटिव एनर्जी के कई सारे कारक भी हैं यार। अब मैं आपको निगेटिव एनर्जी बताऊंगा तो बहुत सारी चीज़ें। पहले तो सबसे पहला दोष आता है घर बनने में, सीढ़ी के नीचे वॉशरूम है, गलत दिशा में पूजा का रूम है, गलत दिशा में किचन है, तो ये भी एक हो गया। दूसरा ये हो गया कि बेडरूम का भी जो आकार प्रकार होता है वो भी निगेटिविटी का कारक बनता है। फिर एक होता है कि जिस जगह पे वो घर बना है तो वो जगह एक जगह ही अ, सोई जमीन थी, वहाँ घर बना पड़ा है, वहाँ आप जा रहे हो। तो अगर ऐसे जगहों पे जा रहे हो जहाँ पे ये लौकिक कारण है, छोटे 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 कारण है, तो आप अपने आप को सेव रखो, ठीक है। इसीलिए सामान्यतः हमें रुद्राक्ष दिया जाता है। रुद्राक्ष हम लोग जो पहनते हैं ना, वो रुद्राक्ष का काम है कि वो आपकी निगेटिविटी को डिस्टेंस मोड में रखे, आप अपना काम करो, निकलो वहां से, ठीक है। क्योंकि आप अब घर जिसका बड़ी सी कोठी बनी पड़ी है, आपको पता है कि जमीन सोई पड़ी है, तो आप उसे कैसे जागृत कर लोगे? उसे नहीं जागृत कर। सीढ़ी के नीचे वॉशरूम बना है तो आप बोलोगे उसके मालिक को कि ये वॉशरूम हटा दो, तो वो मानेगा ही नहीं, बोलेगा यार क्लास कराने आए हो, छः हजार रुपये लो, सात हजार रुपये और जाओ यहाँ से, मेरे को पतला करो, <laughs> बात खत्म, ठीक है। तो अब
तो सर इसके लिए कोई मंत्र भी है क्या?
आपके लिए अगर सिंपल तरीका ये है कि अपना ट्रांसफार्मर गले में लटका के घूमो, ठीक है, मंत्र से तो ठीक किया ही जा सकता है। कोई भी मंत्र अगर आप सिद्ध कर लिए हैं, मैं वापस आपको बता रहा हूँ, कोई भी मंत्र एक लाख के पार है तो वो आपको सेव रखेगा, किसी भी कंडीशन में सेव रखेगा। लेकिन यदि मंत्र अगर इतना लाख नहीं पहुंचा पड़ा है तो कम से कम एक ट्रांसफार्मर लटकाए रहो, ठीक है, गले में रुद्राक्ष की माला सारी नकारात्मक ऊर्जा को बहुत दूर रखती है। रुद्राक्ष की खासियत यह है, इवन मृत शरीर भी, मृत शरीर को भी अगर जो आत्माएं जो होती हैं उसे दूर रखने का सबसे बेहतरीन तरीका है रुद्राक्ष। रुद्राक्ष के सामने कोई चीज नहीं टिक सकती, ठीक है। तो रुद्राक्ष इसलिए बहुत जरूरी होता है। और कोशिश कीजिए कि चंदन जरूर लगा के जाएं कक्षा में, अगर आपको जाना है तो चंदन जरूर धारण कीजिए। चंदन धारण करेंगे तो आपका, आप, मतलब आपके चक्रों में किसी भी चक्र पे किसी भी कंडीशन में नेगेटिव एनर्जी प्रवेश नहीं करेगी, अगर आप क्लाइंट को छूते हैं तो भी, ठीक है। और कन्याएं जो हैं वो कोशिश करें कि अ, अ, लोहे का कोई भी चीज़ धारण करके जाएं, जैसे उंगली में कोई वो हो गया, कोई अ, कोई मंत्र वो हो गया, जैसे नाग हो गया, है ना, अनामिका में नाग धारण कर लो, ओम धारण कर लो, जैसे मेरी देखो मेरे वाले में ओम धारण है, है ना, तो ऐसे आप नाग धारण कर सकते हो ऐसे, या तो अ, जैसे मोती होती है, मोती धारण कर सकते हो, लोहे का अ, जो होता है वो लोहे की भी अंगूठी आती है, मुंदरी उसे बोलते हैं, तो वो धारण कर सकते हैं आप। कुछ भी ऐसा जरूर धारण करना चाहिए। और विवाहित स्त्रियों को सिंदूर जरूर लगा के जाना चाहिए। विवाहित स्त्रियां यदि सिंदूर लगा के रखी होंगी तो वो सिंप्लीफाइड है, ठीक है। और नहीं है तो कोई भी ऐसी चीज, रुद्राक्ष पहने या कोई भी चीज, यदि म, पंजाबी धर्म से है तो जो ओंकार शब्द होता है वो भी ओम का ही प्रतीक है, एक प्रतीकात्मक, उसे आप धारण कर सकते हैं। और यदि जैनिज्म में है तो जैनिज्म के सिद्धांतों को फॉलो करें जनरल, बुद्धिज्म में है तो बुद्धिस्ट थियरीज को फॉलो करें।
तो सिल्वर नहीं वेयर कर सकते हैं।
सर महिलाएं सर महिलाएं नहीं पहनती रुद्राक्ष, इसके पीछे क्या कारण होता है?
क्या?
मना करते मना करते हैं ना महिलाओं को, भाई रुद्राक्ष नहीं पहन सकती।
हाँ, उसके पीछे सिर्फ एक है, वो शुद्धता का कारक माना जाता है। रुद्राक्ष जो होता है वो ऐसा बीज होता है जो कभी म, म, वृक्ष नहीं बनता, अकेला ऐसा बीज है जो पूर्ण है, इसीलिए शिव उसे धारण करते हैं। शिव भगवान के धारण करने के पीछे यही है। तो सामान्यतः महिलाओं के पीरियड्स के कारण से उसे मना किया जाता है कि वो उसे धारण ना करें। क्यों? क्योंकि रुद्राक्ष बीज होता है, ठीक है, और उसकी
तो तो सर छोटी जो बच- लड़कियां होती है वो पहन सकती है क्या उसको?
तो सर वो तो मेल्स में भी इशू होता है ना।
धारण ऐसा है ना कि एक चीज और मैं आपको बताऊं, जब आप दीक्षित होते हैं, जब आप दीक्षा प्राप्त करेंगे ना तो आपको दे दिया जाएगा। जब आप दीक्षा प्राप्त करेंगी तो म- आपके गुरु आपको दे सकते हैं, तो उसके बाद कोई इशू नहीं होता। दीक्षा के पहले नहीं पड़े पहनना चाहिए।
अच्छा।
में जाएंगे तो तुम तक
सर कभी कभी ऐसा भी होता है कि जैसे हम योग क्लास के लिए गए और कभी कभी नए नए जगह पे भी गए, तो वहाँ उस व्यक्ति के सामने जाने से क्या होता है, किसी व्यक्ति के सामने जाए तो एक सेंटेड फील होगा, और कभी कभी ऐसा होता है कि अजीब सा स्मेल करता है नेगेटिव एनर्जी की वजह से। ये हमने सर बहुत बार ऐसा फील किया मैंने कि आप दस लोगों से मिल रहे हैं तो स्मेल भी या उस जगह का सेंट भी स्मेल भी बदल जाता है जहाँ पे योगा क्लास करवा रहे हैं या उस व्यक्ति के सामने आने से भी।
ऐसा नहीं है।
तो उस कंडीशन में सर फिर अ, वही अप्लाई किया जाएगा क्या?
बताऊं, जब तक आपकी एनर्जी कम रहेगी, जैसे मान लो अ, छोटा सा ट्रांसफार्मर है, ठीक है, टॉर्च का ट्रांसफार्मर है, तो यदि उसे उसमें एकाएक बहुत एनर्जी आ जाएगी तो ट्रांसफार्मर ब्लास्ट कर जाएगा, जाहिर सी बात है। लेकिन एक बहुत बड़ा ट्रांसफार्मर है और उसमें उसे तुम सेल से, छोटे से सेल से एनर्जी दे रहे हो, तो उस ट्रांसफार्मर को कोई फर्क पड़ेगा क्या? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो दो, या तो आप छोटे ट्रांसफार्मर हो कि आप छोटी छोटी एनर्जी से तुरंत प्रभावित हो जा रहे हो, लेकिन यदि आप जैसे ही अपने मंत्रों की शक्ति बढ़ाओगे, एक लाख मंत्र को पार करो, एक बार आप ट्राई करना, कोशिश करना, जैसे ही आपने एक सीमा पार की तो आपको ये चीजें प्रभावी ही नहीं करेंगी, बिल्कुल प्रभावी नहीं करेंगी। मैं ऐसे भारत के बड़े प्रसिद्ध गुरुओं से मिला हूँ, बड़े प्रसिद्ध गुरुओं से, और मैंने उनके पास बहुत, मतलब बिल्कुल एक हाथ की दूरी तक मैं उनसे उनके पास बैठा हूँ। मैंने ये चीज देखी, उनके साथ ये अच्छी बात रहती है कि वो बेचारे अ, मतलब उनकी उनकी ऊर्जा जो है ना, उनका ऊर्जा स्तर कभी प्रभावी नहीं होता। बहुत सारे ऐसे लोगों को जानते हो, दिन में बीस लोगों से, पचास लोगों से, सैकड़ों लोगों से मिल रहा है, लेकिन उनका ऊर्जा स्तर बिल्कुल प्रभावी नहीं हो रहा। अभी शिवरात्रि में जो सदगुरु ने किया, सदगुरु को देखो रोड पे वो बीच में रोड बना रखा है, उसमें दौड़ रहा है, तो वहाँ क्या समझ रहे हो कि सारे सकारात्मक ऊर्जा वाले पहुँचे पड़े हैं क्या? उन्हीं की ऊर्जा इतनी ज्यादा है, वो उसमें खुद साक्षात शिव समाये हुए हैं, तो उन्हीं की इतनी ऊर्जा है कि वो एक लाख नहीं दस लाख लोग उनको देखें कोई फर्क नहीं पड़ता। और आप करो कोशिश, कल को थोड़ा सी प्रगति करो और तुरंत आपके ऊपर नजर लगेगी, इंस्टेंट नकारात्मक ऊर्जा आपको घेर लेगी। नजर लगने का मतलब क्या? नकारात्मक ऊर्जा। तो आप नहीं झेल पा रहे हैं, आप मतलब एनर्जी को नहीं हैंडल कर पा रहे। क्यों? क्योंकि आप छोटे ट्रांसफार्मर हैं। छोटा सा व्यक्ति भी आपको डांट दे रहा है तो आप तुरंत इमोशनल हो जा रहे हैं, कंट्रोल में हो जा रहे हैं उसके, है ना। लेकिन यदि आपकी ऊर्जा इतनी ज्यादा है तो सामने बम फूट जाए आपको कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। <laughs> यानी कि बम फूटने का इन द सेंस कि कोई आपको कितना भी नकारात्मक कह के चला जाए, आप बिल्कुल न्यूट्रल बैठे हो, आपको कोई फर्क नहीं, उसकी ऊर्जा उसका वो जाना, ठीक है। छोटी ऊर्जा के लोग जल्दी प्रभावी होते हैं, बड़ी ऊर्जा के लोग बिल्कुल प्रभावी नहीं होते, ठीक है। चलिए अब आ- आदेश दीजिए मुझे, अगली कक्षा फिर एक कक्षा लेनी है, चौथी घंटे चौथे घंटे में प्रवेश करूँगा। साढ़े नौ बजे आज तो काफी समय मैंने आपका ले लिया, ठीक है। आइए शांति पाठ करते हैं। कमर गर्दन सीधी, आँखें बंद, स्थिरता। यूनिट वन का समापन कर चुके हैं हम लोग। बड़ी प्रसन्नता के साथ ये बात कहते हुए आनंद की अनुभूति हो रही है। और लगभग लगभग पाँच यूनिट के बाद और एक यूनिट ये छः यूनिट समाप्त बची हुई हैं, तीन चार यूनिट, तीन यूनिट और बची हुई है, उसे कंप्लीट कर लेंगे। ईश्वरीय सत्ताओं का बहुत बहुत आभार जिसके कारण से हम लोग ये प्रक्रिया पूर्ण कर पा रहे हैं। Mantra Yoga मम दृढ़ विश्वास है। Mantra Yoga के विषय में रामायण में जैसा कहा कि मंत्र योग पे भी मंत्र जप मम दृढ़ विश्वास है, मंत्र जप पे बहुत विश्वास होना चाहिए, तभी मंत्र कार्य करता है। मंत्रों की शक्ति अपरिमित है। ऐसे ही श्रद्धा भावना के साथ ईश्वरीय एक रूपता का आभार। ओम विश्वानि देव सवितर दुर्गानि परासु यद भद्रम तन्यास। ओम शांति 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 सर्वारिष्ट सु शांतिर्भवतु। तो हाथ रख कर क्या आंखों में लगा दीजिए। <clears throat> चलिए आज की कक्षा को यहीं समाप्त करते हैं।
Thank you so much. और ये शांति पाठ इसीलिए पढ़ा जाता है ताकि आपकी ऊर्जा और मेरी ऊर्जा दोनों उधर ही सेटल रहे, ऐसा ना हो कि हम लोग जुड़े हुए चले जाएं। प्राण, कभी प्राणिक हीलिंग पढ़ाऊंगा ना मैं आपको तो बताऊंगा कि उसमें कैसे बताते हैं, सिद्धांत कैसे होता है, कट कैसे करते हैं, एनर्जी से कैसे डिटैच होते हैं, बहुत सारी चीजें हैं यार। अभी तो Mantra Yoga भी मैंने सिर्फ आपके नेट के हिसाब से बताया, अगर योगा के हिसाब से बताता तो बहुत सारी चीजें मैंने छोड़ छोड़ के बाद छू के भाग गया हूँ, है ना। नहीं तो दिव्य देश सेवन, पांचांग सेवन, इन सब में बड़ा डिस्क्रिप्शन है। अभी सिर्फ उतना ही बताता हूँ मैं आपको जितने में आपका नेट का मामला सेटल हो जाए। अगर इसको योग के हिसाब से पढ़ाया जाए तो एक एक चीज दो दो महीना ले जाए, ठीक है, एक एक मंत्र। बहरहाल चलिए कल मिलता है। Thank you so much.